Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में जो आपका सब्जेक्ट हो जाता है शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन, इसके 2016 से 2022 तक के सभी जितने भी पेपर्स आए हुए हैं उनको सॉल्व करेंगे, जो आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग अच्छे से जानते हैं कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो इस तरह से अगर आप 2016 से 2022 तक के सभी क्वेश्चंस को अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है ना। तो हर एक चीज़ एक ही वीडियो में आपको प्रोवाइड हो जाएगी, इसलिए आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प कराएगी। सो, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कक्षा कक्ष एवं कक्षा कक्ष के बाहर किसी सार्थक क्रियाकलाप को संपन्न कराने के लिए आवश्यक है। तो टीएलएम बनाना, पेड़ पौधे लगाना, मैदान की स्वयं सफाई करना या योजना बनाना। तो कक्षा कक्ष एवं कक्षा कक्ष के बाहर किसी सार्थक क्रियाकलाप को संपन्न कराने के लिए देखिए योजना बनाना। जैसे कोई भी कार्य स्टार्ट करते हैं यानी वर्क स्टार्ट करते हैं, तो अगर हम उसको योजना के अनुसार करते हैं तो हमारा वर्क अच्छे से हो पाता है। और बाकी ये कि मैदान की सफाई करना या पेड़ पौधे लगाना या टीएलएम बनाना, ये सब चीज़ें तो बाद की बात है, है ना। मानवीय प्रबंधन के घटक हैं विद्यालय भवन, फर्नीचर, पुस्तकालय, शिक्षक, बच्चे और समुदाय, यानी मानवीय प्रबंधन। तो मानवीय प्रबंधन कौन हो जाते हैं? शिक्षक, बच्चे और समुदाय, यानी द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। समस्या समाधान का प्रमुख अंग है निर्णय प्रक्रिया, निर्णयन प्रक्रिया यानी शिक्षण प्रक्रिया या निर्णयन प्रक्रिया या अधिगम प्रक्रिया या अनुशासन प्रक्रिया। तो निर्णयन प्रक्रिया, निर्णय लेना है ना, निर्णयन प्रक्रिया ये हो जाता है। विद्यालय में भवन, फर्नीचर, पेयजल एवं शौचालय आदि की व्यवस्था की जा सकती है। तो ग्राम शिक्षा समिति द्वारा या अभिभावक शिक्षक संघ द्वारा, समुदाय द्वारा, उपरोक्त तीन, तीनों के सहयोग द्वारा। तो इसमें उपयुक्त तीनों के सहयोग द्वारा यही आंसर आपका राइट हो जाता है। एनसीईआरटी स्थित है, एनसीईआरटी स्थित है तो चेन्नई में, लखनऊ में, दिल्ली में या कोलकाता में। तो आपका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है नई दिल्ली में, यानी एनसीईआरटी की बात हो रही है ना यहाँ पे, तो दिल्ली हो जाता है। ग्राम शिक्षा समिति के गठन के लिए आवश्यक है एक महिला का होना, दो महिलाओं का होना, तीनों महिलाओं का होना या महिला का होना आवश्यक नहीं। तो इसमें एक महिला का होना आवश्यक हो जाता है, इसलिए आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है।
लो कॉस्ट नो कॉस्ट वाली शिक्षण अधिगम सामग्री का निर्माण किया जा सकता है। बाजार से वस्तुएं क्रय करके, शासन द्वारा प्राप्त सामग्री से, स्थानीय परिवेश में उपलब्ध वस्तुओं से, प्रधानाचार्य द्वारा प्राप्त कराई गई सामग्री से। तो स्थानीय परिवेश में उपलब्ध वस्तुओं से ये राइट आंसर हो जाता है। प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों को पाठ्य पुस्तकें निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती हैं। भारत सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा या अभिभावक द्वारा। तो राज्य सरकार द्वारा यानी कि आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। क्वेश्चन है कक्षा कक्ष में कुल निर्धारित पाठ्य पुस्तकें, तो कक्षा एक में, कक्षा एक में कुल निर्धारित पाठ्य पुस्तकें हो जाती हैं एक, तो इसमें आपका एक आंसर राइट हो जाता है। उसके बाद प्रदेश में संस्कृत विषय का पठन पाठन किस कक्षा से प्रारंभ है? तो कक्षा एक से, कक्षा तीन से, कक्षा पाँच से या आपका हो जाता है कक्षा छः से। तो प्रदेश में संस्कृत विषय का पठन पाठन किस कक्षा से प्रारंभ होता है? तो कक्षा तीन से, यानी बा ऑप्शन राइट हो जाता है। और इसमें जो कक्षा कक्ष में कुल निर्धारित पाठ्य पुस्तकें तो एक है और उसका नाम क्या है? तो कल रव। हो सकता है आपका नाम भी लिखने को आ जाए, है ना। समय सारणी दर्शाती है बच्चों की अधिगम प्रक्रिया को, शिक्षण की शिक्षण प्रक्रिया को, प्रधानाध्यापक के नेतृत्व को, सभी क्रियाकलापों को। तो इसमें सभी क्रियाकलाप यानी द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। पाठ्य सहगामी क्रियाओं के संचालन का दायित्व सौंपना चाहिए किसको? शिक्षकों को, अभिभावकों को, बच्चों को या जिला विद्यालय निरीक्षक को। तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं के संचालन का दायित्व शिक्षकों को, तो आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, प्रत्येक जनपद में कार्यरत जिला समन्वयक अधीन होते हैं किसके? जिला विद्यालय निरीक्षक के, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के, डायट प्राचार्य के या जिला अधिकारी के। तो इसमें आपका आंसर हो जाता है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के, यानी आ ऑप्शन आपका, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है, ठीक है ना। राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का मुख्यालय स्थित है किसका? तो यहाँ पे आप इसको समझ लें, इस तरह के कई क्वेश्चंस है तो इसमें आप लोग कंफ्यूज ना होइएगा। यहाँ पे है राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का मुख्यालय, तो इसमें इलाहाबाद, वाराणसी, लखनऊ या मेरठ। तो राज्य शैक्षिक अनुसंधान तो लखनऊ हो जाता है। जिला स्तर की सर्वोच्च अकादमिक संस्था तो डायट, सीमेट, S C E R T या बी आर सी। तो डायट यानी जिला स्तर की बात यहाँ पे हो रही है तो डायट हो जाता है, यानी डायट हो जाते हैं। अब यहाँ पे 2017 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कि वस्तुनिष्ठ टाइप हैं। पहले हम लोग वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस देखेंगे, उसके बाद अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस और उसके बाद लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे, जो आप लोगों को एक ही वीडियो में सभी चीजें प्रोवाइड हो जाएंगी।
कक्षा कक्ष में, कक्षा कक्ष के बाहर किसी सार्थक क्रियाकलाप के संपन्न कराने के लिए आवश्यक है। देखिए फिर से वही क्वेश्चन रिपीट है, नेतृत्व करना, योजना बनाना, प्रशासन करना, प्रबंधन करना, तो इसमें आपका योजना बनाना हो जाता है। कोई भी आप वर्क स्टार्ट करेंगे तो आपको योजना पहले बना लेनी चाहिए, क्योंकि योजना बनाने से क्या होता है, कार्य सुगमता से हो जाते हैं। विद्यालय प्रबंधन के अंतर्गत किस संगठन का समन्वय नहीं हो सकता? तो वित्तीय संसाधन, भौतिक संसाधन, मानवीय संसाधन, उपयुक्त सभी। तो ये सरकारी जो ऑप्शन होता है इसको देख के बिल्कुल इसी पे टिक ना किया कीजिए, क्योंकि इस तरह के लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा लोग, मैं सभी लोगों की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन उपयुक्त सभी तो उसी पे टिक कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। इस तरह के क्वेश्चंस को आप देख के कीजिएगा। यहाँ पे है विद्यालय प्रबंधन के अंतर्गत किस संगठन का समन्वय नहीं हो सकता, तो वित्तीय संसाधन का नहीं हो सकता। विद्यालय में शिक्षण के अलावा बच्चों में विकास हेतु विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। तो गणित विषय का अंतर्निहित गुणों का या अंतर्निहित शक्तियों का या अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों का, तो अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों का, यानी कि द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। कक्षा कक्ष में बच्चों के लिए फर्नीचर की व्यवस्था की जानी चाहिए, तो उनकी पठन क्षमता के अनुसार, यानी वो जैसा पढ़ रहे हैं वैसे मतलब उनकी फर्नीचर की आवश्यकता, ऐसा तो नहीं है उनके लिए इस तरह के फर्नीचर, या उनकी लेखन क्षमता, अगर लेखन कोई अच्छा कर रहा है तो उसके लिए ऐसा नहीं, उनकी शारीरिक अभिवृद्धि के अनुसार, यानी उनकी जैसी शारीरिक अभिवृद्धि हो, ऐसा नहीं है कि बच्चे छोटे हैं और जो आपके फर्नीचर हैं वो ऊँचे हैं तो उनके पैर लटक रहे हैं, उनको बैठने में कंफर्टेबल नहीं हो रहा है, तो ऐसा नहीं, तो उनकी शारीरिक अभिवृद्धि के अनुसार इस तरह से। अधिगम प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष अनुशासन, दंड, डांट फटकार कर प्रशासन। तो आप किसी को भी डांट फटकार कर तो कुछ कर ही नहीं सकते, क्योंकि बच्चों को तो देखिए क्या कह रहे हैं, अधिगम प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष है, तो प्रशासन हो जाता है डांट कर, दंड देकर, ये सब चीजें नहीं। अनुशासन आपने बना दिया और उसको कोई फॉलो नहीं कर रहा है, या आप उसको फॉलो नहीं करा पा रहे हैं, भाई आप बहुत सख्ती कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो भी चीज़ें बच्चे सीखते हैं या कोई भी हो, अभी आपसे कोई प्यार से कोई बात कहे तो वो आप मान लेंगे, लेकिन आपसे कोई चिल्ला के गुस्से में कहेगा तो आपको और गुस्सा आएगा कि इन्होंने हमसे ऑर्डर किया है, हम ऑर्डर क्यों माने, है ना। और रिक्वेस्ट कोई करता है, अच्छे से बात करके कहता है, तो सभी उसका सम्मान करते हैं कि भाई देखो ये बेचारे को इसको इस चीज़ की नीड थी तो इस इस तरह से कह रहा है बंदा, तो हमें इसकी बात माननी चाहिए, यही तो होता है ना। तो ऑर्डर करके कोई किसी से कोई चीज़ नहीं प्राप्त कर सकता है। मान्यता के अनुसार बच्चों के अधिक नज़दीक होते हैं कौन? तो पिता, माँ, शिक्षक, भाई बहन। तो ऐसे तो नॉर्मली आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा अगर बच्चा किसी के संपर्क में रहता है और सबसे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा लगाव अगर होता है तो किससे? तो माँ से होता है, है ना। तो यहीं पे और सबसे ज़्यादा नज़दीक भी बच्चे किसके होते हैं? तो माँ के होते हैं, यानी कि आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है।
ग्राम शिक्षा समिति का सदस्य सचिव होता है। तो बेसिक स्कूल का वरिष्ठ शिक्षक, यहाँ पे देखिए ग्राम शिक्षा की बात हो रही, ग्राम शिक्षा समिति की बात हो रही है, तो बेसिक स्कूल का प्रधाना अध्यापक, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। उचित वित्तीय प्रबंधन निर्धारित करता है प्रबंधन की सफलता को, धन की उपलब्धता को, कार्यक्रम की सफलता को, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो प्रबंधन की सफलता को यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। लर्निंग कॉर्नर द्वारा बच्चों में गुण विकसित होता है, स्वयं द्वारा अवलोकन करने से, निरीक्षण करने का, निष्कर्ष करने का, या उपयुक्त सभी, तो इसमें उपर्युक्त सभी यानी कि सभी ऑप्शन राइट हो जाते हैं, यानी द ऑप्शन आपका राइट है। परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों की कक्षा दो में निर्धारित कुल पाठ्य पुस्तकों की संख्या तो कितनी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे कक्षा दो की बात कर रहे हैं, तो कक्षा दो में कुल जो पुस्तकें हो जाती हैं वो आपकी हो जाती हैं दो, यानी कि आपका जो आंसर सही हो जाता है वो दो बा ऑप्शन राइट हो जाता है, ठीक है ना। और इसमें कौन सी पुस्तक है, तो पहली तो आपकी कलरव हो जाती है, है ना, और उसके बाद आपकी गिन तारा हो जाती है, हो सकता है नाम भी आ जाए, है ना, तो इनको भी ध्यान रखिएगा, कलरव और गिन तारा। सामान्य रूप से विद्यालय में कुल कितनी प्रकार की समय सारणी बनाई जाती हैं, तो एक दो तीन चार सामान्य प्रकार से बताई जा रही हैं, वैसे तो कई तरह की, लेकिन वैसे एक आपका जो आपका आ ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। समय सारणी उत्तम साधन है विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने का, या नियमित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का, या शिक्षकों में शिक्षण अनुशासन का, या प्रधानाध्यापक के निरीक्षण की सुविधा का। तो नियमित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का ये आपका जो बा ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाता है। छोटे बच्चों के लिए एक पीरियड की उपयुक्त अवधि कितनी होगी, तो 30 से 35 मिनट आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। सभी अभिलेख होने चाहिए, तो सही, वेद, विश्वसनीय, और जब आपको सभी देखिए सही, वेद और विश्वसनीय द ऑप्शन में सभी चीज़ें मिल गई तो आपका यही ऑप्शन राइट हो जाता है। जिला समन्वयक के पद सृजित किए गए हैं अध्यक्ष ग्राम शिक्षा समिति के अधीनस्थ या जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के अधीनस्थ या जिलाधिकारी के अधीनस्थ या जिला विद्यालय निरीक्षक के अधीनस्थ, तो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के अधीनस्थ ये हो जाता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, आपके देखिए 2018 के स्टार्ट हो जाते हैं क्वेश्चन। शिक्षा प्रबंधन का प्रमुख कार्य पर्यवेक्षण करना, प्रशासन करना, व्यवस्था करना, नियोजन करना। देखिए कई बार रिपीट हो चुका है, यानी कि आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। नियोजन करना, औपचारिक रूप से संगठित समूहों में व्यक्तियों से मिलकर कार्य करने की कला ही प्रबंधन है, यह कथन किसका है? तो हरोल्ड कीनज का है, यानी सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद है विद्यालय प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका होती किसकी? प्रधानाध्यापक की, शिक्षक की, बच्चों की, उपयुक्त सभी की। तो विद्यालय प्रबंधन में यानी प्रबंध करने में, तो प्रबंध कौन करता है? तो प्रबंध जो है प्रधानाध्यापक है ना, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद आपका आपके क्वेश्चंस हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्राथमिक शाला के लिए ग्रामीण क्षेत्र में भवन हेतु स्थान का चयन करते समय ध्यान रखना चाहिए किसका? तो शाला गांव के बीचों बीच में हो, जहां पे शोरगुल हो, तो ऐसा तो नहीं है। सड़कों के किनारे जिसमें ज़्यादा शोरगुल हो, भाई वाहन निकलेंगे तो शोरगुल नहीं होगा, तो ये भी आपका राइट नहीं है। तालाब के पास तो बिल्कुल नहीं, गांव के समीप खुले मैदान में, तो ये आपका राइट आंसर हो जाता है। मानवीय प्रबंधन के घटक है विद्यालय भवन, पुस्तकालय, फर्नीचर, शिक्षक, बच्चे और समुदाय, तो शिक्षक, बच्चे और समुदाय, ये राइट आंसर हो जाता है। समय सारणी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण है कठोरता, समयावधि, लचीलापन, विषयों का चयन, तो यहाँ पे लचीलापन ये राइट आंसर हो जाता है। विद्यालय समुदाय के परस्पर सहयोग का प्रमुख उद्देश्य अध्यापकों को अनुशासित करना, छात्रों अध्यापकों में मधुर संबंध स्थापित करना, छात्रों में अध्ययन के प्रति रुचि जागृत करना, समुदाय से सहयोग प्राप्त करना, तो समुदाय से सहयोग प्राप्त करना यानी कि आपका दा ऑप्शन राइट हो जाता है। बुक बैंक से संबंधित पंजिका नहीं है, जो नहीं है वही सही है, तो भंडार पंजिका या संचयी पंजिका या दान पंजिका या कार्यवाही पंजिका, तो दान पंजिका इसमें आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है व्यायाम की आवश्यकता होती है, तो बालक के मानसिक विकास हेतु, बालक के शारीरिक विकास हेतु, बालक के सर्वांगीण विकास हेतु या व्यवहारिक अनुशासन हेतु, तो बालक के सर्वांगीण विकास हेतु ये आपका राइट आंसर हो जाता है। यदि एक बालक कक्षा में स्वच्छता के साथ नहीं आता है तो आप उसे क्या करेंगे? उसे डांट लगानी चाहिए? बिल्कुल नहीं। शाला से निकाल देना चाहिए? बिल्कुल नहीं। उसे स्वच्छता के लाभ बताएं, भाई उसे आप बताएं, रोज रोज आप लाभ बताएंगे तो एक दिन वो सही हो जाएगा, तो उसे जब आप लाभ बताएंगे, ठीक है ना। और अभिभावकों को सूचित करना, तो अभिभावकों को तो पहले से ही पता है कि हमारा बच्चा कैसे गया है स्कूल। अधिकारियों द्वारा किए गए निरीक्षण विद्यालयों के कार्य के घंटे तथा विद्यालय को प्रभावित करने वाली अन्य गतिविधियों का उल्लेख किया जाता है। आदेश पुस्तिका में, लॉग बुक में, सेवा पुस्तिका में, विद्यालय कैलेंडर में, तो लॉग बुक में ये आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। जिला बेसिक शिक्षा समिति का गठन किया गया तो सन उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ बयासी, तो सन उन्नीस सौ बहत्तर यानी जिला बेसिक शिक्षा समिति का गठन उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया, ठीक है ना। भारत में विद्यालय निरीक्षण पद्धति का प्रारंभ हुआ गुप्त शासनकाल में, मुगल शासनकाल में, अंग्रेजों के शासनकाल में या इनमें से कोई नहीं, तो अंग्रेजों के शासनकाल यानी कि आपका जो सा ऑप्शन है वही राइट हो जाता है।
विद्यालय की बौद्धिक प्रयोगशाला है तो विज्ञान प्रयोगशाला, शिक्षण कक्षा कक्ष या पुस्तकालय या म्यूजियम तो आपका पुस्तकालय हो जाता है, यानी कि सा ऑप्शन राइट हो जाता है। संचयी अभिलेख पत्र में लेखा रखा जाता है छात्र की प्रगति का, तो यहाँ पे आ ऑप्शन राइट है आपका। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक संसाधन के अंतर्गत आता है? छात्र छात्राएं, शिक्षक, विद्यालय भवन। भौतिक की बात हो रही है तो यहाँ पे विद्यालय भवन हो जाते हैं, हो जाता है। विद्यालय की बौद्धिक प्रयोगशाला तो देखिए अभी रिपीटेड क्वेश्चन, पुस्तकालय। और उसके बाद समस्या समाधान का प्रमुख अंग है अनुशासन प्रक्रिया, अधिगम प्रक्रिया, निर्णयन प्रक्रिया, शिक्षण प्रक्रिया, तो निर्णयन प्रक्रिया यानी कि सा ऑप्शन राइट हो जाता है। मानवीय प्रबंधन के घटक है फर्नीचर, पुस्तकालय, विद्यालय भवन, शिक्षक, छात्र छात्रा एवं समुदाय, दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। समय सारणी को कहा जाता है विद्यालय की दूसरी घड़ी, अनुशासन, घंटा, अध्ययन, तो विद्यालय की दूसरी घड़ी। विद्यालय के अभिलेखों का मुख्य उद्देश्य होता है तो आवश्यक सूचनाओं का रख रखाव, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। कोठारी कमीशन ने यानी उन्नीस सौ चौसठ से छाछठ राष्ट्र निर्माता की संज्ञा किसे दिया है? तो प्रतिभाशाली छात्रों को या इंजीनियरों को या अध्यापकों को या शिक्षाधिकारियों को, तो अध्यापकों को दिया है, यानी सा ऑप्शन आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन है, शैक्षिक पर्यवेक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है शिक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया में वांछनीय परिवर्तन करना। तो यहाँ पे आपका क्या है, शैक्षिक पर्यवेक्षण का मुख्य उद्देश्य तो शिक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया में वांछित परिवर्तन करना। राज्य शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? तो राज्य शिक्षा संस्थान की बात हो रही है तो प्रयागराज में। विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने में सहायक नहीं है दंड की अधिकता। अगर आप दंड की अधिकता करेंगे तो विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने में ये सहायक नहीं है। पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन, नैतिक शिक्षा की व्यवस्था, शिक्षक अभिभावक सहयोग, ये सभी हैं, लेकिन दंड कहीं पे नहीं है, ठीक है ना। राज्य हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो राज्य हिंदी संस्थान तो आपका वाराणसी हो जाता है। और उसके बाद विद्यालय प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो विद्यालय प्रबंधन की बात हो रही है तो प्रधाना अध्यापक की। शैक्षिक प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष है तो प्रशासन हो जाता है, दंड, पुरस्कार, अनुशासन यानी प्रशासन। कौन सी पाठ्य सहगामी क्रिया तर्क शक्ति का विका, विकास करती है? तो अभिनय, खेल कूद, निबंध लेखन, वाद विवाद। तो वाद विवाद यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, कौन सा पाठ्य सहगामी क्रिया तर्क शक्ति का विकास करती है? तो तर्क शक्ति तभी होगी जब वाद विवाद आप करेंगे, है ना। तो यहाँ पे वाद विवाद हो जाता है।
एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में 1961 है ना। तो आप याद रखिएगा, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप की विशेषता है। पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप, सांस्कृतिक कार्यक्रम, राष्ट्रीय पर्व, वृक्षारोपण, उपयुक्त सभी, तो the option आपका राइट हो जाता है। मानवीय प्रबंधन के घटक है विद्यालय भवन, पुस्तकालय, फर्नीचर, शिक्षक, बच्चे और समुदाय। तो शिक्षक, बच्चे और समुदाय ये हो जाते हैं। विद्यालय प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है प्रधानाध्यापक की, शिक्षक की, बच्चों की, उपयुक्त सभी की। तो प्रबंधन की बात हो रही है तो प्रधानाध्यापक की, ठीक है ना। जिला स्तर की सर्वोच्च अकादमिक संस्था, जिला स्तर की बात हो रही है तो डाइट, है ना। समस्या समाधान का प्रमुख अंग है शिक्षण प्रक्रिया, निर्णयन प्रक्रिया, अधिगम प्रक्रिया, अनुशासन प्रक्रिया। आप ही देखिए क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुए हैं। अभी आपने कितने क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए हैं और इसमें कितनी बार क्वेश्चंस बार बार रिपीट हुए हैं, यानी आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। राज्य हिंदी संस्थान कहाँ है? तो राज्य हिंदी संस्थान वाराणसी में है। एनआईओएस की स्थापना तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, तो याद रखिएगा। उसके बाद है सूचना सूचना का अधिकार विधेयक लोकसभा में कब लाया गया? तो दिसंबर 2005 में लाया गया, ठीक है ना। भारत की प्रथम प्रयोगशाला स्थित है तो कहाँ स्थित है? तो भारत की प्रथम प्रयोगशाला प्रयागराज में, सॉरी यहाँ पे भारत की प्रथम मनोविज्ञानशाला की बात हो रही है, तो भारत की प्रथम मनोविज्ञानशाला प्रयोग यानी प्रयागराज में है, यहाँ पे आप देख लीजिएगा। उसके बाद आपका हो जाता है, देखिए क्वेश्चन क्या है, भारत की प्रथम मनोविज्ञानशाला स्थित है तो प्रयागराज में। बाल गणना पंजिका है तो विद्यालयी अभिलेख, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, प्राकृतिक आपदाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो देखिए प्राकृतिक आपदाओं का कितनी तरह की होती है, बहुत सी होती हैं, है ना, लेकिन वो किनके किनके अंतर्गत रखी गई हैं तो इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो किसके अंतर्गत रखी गई हैं प्राकृतिक आपदाएं? देखिए एक मानव निर्मित आपदाएं होती हैं, दूसरा क्या होता है प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, दो तरह की होती हैं ना। तो इसमें देखिए प्राकृतिक आपदाओं की अगर बात करें तो बाढ़, चक्रवात, सूखा, भूस्खलन, हिमस्खलन, ये सभी हो जाते हैं। और मानव निर्मित आपदाएं जैसे औद्योगिक दुर्घटनाएं हो जाती हैं, भवन है ना ढहने की आपदाएं, आग, विस्फोट, वायु, रेत और सभी समुद्री दुर्घटनाएं, ये सब हो जाती हैं। तो इस तरह से दो आपका आंसर राइट हो जाता है, है ना।
और अगर उस तरह से पूछा जाए तो देखिए इसमें बाढ़, चक्रवात, सूखा, भूस्खलन, हिमस्खलन ये सभी हो जाते हैं। तो जहाँ पे अगर इस तरह से नाम आ जाए तो आप सभी पे टिक करेंगे। तो ये प्राकृतिक आपदाओं में अगर ये आ जाता है, मानव निर्मित में ये सब आ जाते हैं तो आप उन पे टिक करेंगे। और इस तरह से अगर प्रकार पूछ लें तो दो प्रकार। समय सारणी से बचत होती है, समय और श्रम की दोनों की होती है। साहित्यिक गतिविधि है तो नृत्य, कहानी लेखन, तो कहानी लेखन साहित्यिक गतिविधि हो जाती है। उसके बाद टीईटी का पूरा नाम, तो टीईटी का पूरा नाम शिक्षक पात्रता परीक्षा हो जाता है। विद्यालय की संरचना हेतु निर्माण संबंधी कितनी योजनाएं प्रचलित हैं? तो देखिए भौतिक, मानवीय और वित्तीय, तो यहाँ पे आपका जो तीन यानी द ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। ग्राम शिक्षा समिति में विद्यालय के छात्रों के कितने अभिभावक सदस्य के रूप में सम्मिलित है? तो इसमें आप देख लें, ये आपका इसमें तीन हो जाते हैं। उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन किस बेसिक शिक्षा अधिनियम के अंतर्गत किया गया? तो उन्नीस सौ बहत्तर यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। अभिभावक शिक्षक संघ पीटीए की बैठक माह के किस दिन कराने का प्रावधान होता? तो शनिवार या रविवार, तो आपका आ ऑप्शन राइट है। उसके बाद आपके क्वेश्चन देखिए यहाँ पे अभी आपके चल रहे थे 2021 ही के चल रहे हैं, यहाँ पे भी 2021 के और भी हैं। परिषदीय विद्यालयों में श्यामपट्ट सामान्यतः कितने प्रकार के होते हैं? देखिए उस तरह से अगर बात की जाए तो श्यामपट्ट देखिए होते कितने हैं, स्थिर श्यामपट्ट, स्टैंडर्ड श्यामपट्ट, चलित श्यामपट्ट, सीमेंट का श्यामपट्ट, तो इस तरह से यहाँ पे चार श्यामपट्ट हो जाते हैं। अगर बात की जाए तो काले रंग के चाक को श्यामपट्ट कहते हैं, हरे रंग के चाक पट को हरी पटक कहते हैं, तो दो। लेकिन जैसा ऑप्शन हो आप उसके अकॉर्डिंग वर्क कीजिएगा, कहीं कहीं पे पांच भी दिख जाते हैं, तो इसमें आप खुद अपने तरी अपने तरीके से वर्क कीजिएगा जैसा आपको सही लगे, बाकी आप लोग अपने तरीके से देख लीजिएगा। प्रदेश में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए यूनिसेफ द्वारा निर्मित ऑडियो विजुअल माध्यम पर आधारित शैक्षिक कार्यक्रम मीना मंच में कितने कैसेट हैं? तो 12 कैसेट है, यानी द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद है प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों की मान्यता के लिए कौन सा पर्यवेक्षण किया जाता है? तो पैनल पर्यवेक्षण किया जाता है, यानी बा ऑप्शन आपका इसमें भी राइट हो जाता है। कक्षा कक्ष एवं कक्षा कक्ष के बाहर किसी सार्थक क्रियाकलाप को संपन्न करने के लिए आवश्यक है, तो योजना बनाना। देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। विकास खंड के सभी विद्यालयों के पर्यवेक्षण का मुख्य दायित्व होता है ब्लॉक संसाधन केंद्र के समन्वयक, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? तो उन्नीस सौ में, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य हिंदी संस्थान कहाँ है? तो राज्य हिंदी संस्थान आपका वाराणसी हो जाता है, यानी उत्तर प्रदेश राज्य हिंदी संस्थान की बात यहाँ पे हो रही है तो वाराणसी। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना हुई तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की अनुशंसा पर। राज्य शिक्षा संस्थान कहाँ है? तो प्रयागराज। राज्य शिक्षा संस्थान तो प्रयागराज, और यहाँ पे आप देख लें उत्तर प्रदेश राज्य हिंदी संस्थान तो वाराणसी। यानी जब हिंदी संस्थान की बात आए तो आप वाराणसी, और राज्य शिक्षा संस्थान की बात आए तो प्रयागराज। इसको रट लीजिए आप लोग, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हो जाते हैं। जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान में कितने विभाग होते हैं? तो सात विभाग होते हैं, यानी सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? तो प्रयागराज, यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। यहाँ पे क्या है? राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान। बाईस के क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। प्रबंधन की मुख्य प्रक्रिया है नियोजन करना, व्यवस्था करना, प्रशासन, उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। विद्यालय का बौद्धिक प्रयोगशाला है विज्ञान प्रयोगशाला, पुस्तकालय, शिक्षण कक्ष, म्यूजियम, तो आपका पुस्तकालय राइट आंसर हो जाता है। इतिहास का वास्तविक निर्माता अध्यापक होता है, किसका कथन है? तो आपका ये हो जाता है H B Wells, H G Wells का, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। मीना मंच का प्रमुख उद्देश्य है तो प्रौढ़ों का, प्रौढ़ शिक्षा का विकास करना, बालिकाओं की शिक्षा का विकास करना, महिलाओं की शिक्षा का विकास करना, उपयुक्त सभी। तो बालिकाओं की शिक्षा का विकास करना, इसमें सभी चीजें बालिकाओं के लिए हैं, तो बालिकाओं की शिक्षा, प्रौढ़ और ये आपका सब या उपयुक्त सभी ये नहीं है। भारत की प्रथम मनोविज्ञान शाला स्थित है, तो भारत की प्रथम मनोविज्ञान शाला प्रयागराज, प्रयो मनोविज्ञान शाला प्रयागराज। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय इग्नू कहाँ है? तो नई दिल्ली, ठीक है ना, यानी द ऑप्शन राइट आंसर हो जाता है इसका। समस्या समाधान का प्रमुख अंग है शिक्षण प्रक्रिया, निर्णयन प्रक्रिया, अधिगम प्रक्रिया, अनुशासन प्रक्रिया। तो निर्णयन प्रक्रिया, देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। समस्या समाधान का प्रमुख अंग है तो निर्णयन प्रक्रिया हो जाता है। वित्तीय प्रबंधन के साधन है तो विद्यालय अनुदान, टीएलएम ग्रांट या समुदाय से प्राप्त धन या उपयुक्त सभी, तो इसमें आपका उपयुक्त सभी राइट आंसर हो जाता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे है कल के विश्व को कौन चलाता है? तो शिक्षक, प्रधानाचार्य, विद्यार्थी, विद्यालय प्रबंधक। तो इसमें आपका हो जाता है कि कल के विश्व को कौन चलाता है? तो शिक्षक, यानी आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। S C E R T की स्थापना कब की गई? तो यहाँ पे S C E R T की है, एन सी ई आर टी की नहीं है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। तो एस सी ई आर टी की स्थापना 1981 और अगर एन सी ई आर टी की स्थापना की बात की जाए तो 1961। तो इस तरह से ध्यान दीजिएगा। राज्य हिंदी संस्थान कहाँ है? तो राज्य हिंदी संस्थान आपका वाराणसी हो जाता है। समय सारणी को कहा जाता है, तो समय सारणी को कहा जाता है विद्यालय की दूसरी घड़ी, यानी आ ऑप्शन आपका राइट है। ग्राम शिक्षा समिति के गठन के लिए आवश्यक है एक महिला का होना। लर्निंग कॉर्नर द्वारा बच्चों में गुण विकसित होता है, स्वयं द्वारा अवलोकन करने का, निरीक्षण करने का, निष्कर्षण करने का या उपयुक्त सभी का। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। न्यूपा परिषद का अध्यक्ष होता है तो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मानव संसाधन विकास मंत्री या कुलपति। तो इसमें आपका मानव संसाधन विकास मंत्री सा ऑप्शन राइट हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोगों के बहुविकल्पीय टाइप क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम लोग अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन आपका हो जाता है, यानी 2016 का जो पहला क्वेश्चन था, प्रबंधन प्रक्रिया के अंग कौन-कौन से हैं? तो नियोजन, संगठन, निर्देशन, मूल्यांकन, नियंत्रण, सामंजस्य आदि हो जाते हैं। उसके बाद है विद्यालयी प्रबंधन के अंतर्गत कौन-कौन से भौतिक संसाधन आते हैं? तो मुख्याध्यापक का कक्ष, स्कूल कार्यालय, कक्षाएँ, स्टाफ रूम, ड्राइंग रूम, भूगोल कक्ष, विज्ञान कक्ष, शौचालय, खेल, खेल का मैदान, खेल का मैदान, पुस्तकालय, छात्रावास आदि हो जाते हैं। उसके बाद है मानवीय प्रबंधन के प्रमुख घटक बताइए, तो शिक्षक, बालक और समुदाय। लर्निंग कॉर्नर से आप क्या समझते हैं? तो सीखने का कोना, अर्थात जहाँ रहकर बालक शैक्षिक गतिविधियां सीखता है। कक्षा दो में पढ़ाई जाने वाली पाठ्य पुस्तकों की संख्या बताएं, तो गिनतारा, कलरव दो पुस्तकें हो जाती हैं, ठीक है ना। देखिए हमने अभी आपसे अब कहा था हो सकता है कि क्वेश्चंस भी इस तरह के आ जाएं कि बुक्स पूछ ली जाए, उनके नाम पूछ लिए जाए, तो देखिए आपका इस तरह का क्वेश्चन आपका आया है। तो आप देख लें, यानी दो पुस्तकें हैं कक्षा दो में, और कौन-कौन सी हैं, तो गिनतारा और कलरव। पाठ्य पुस्तकों के विकास में किन किन बिंदुओं का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है? तो विषय सामग्री छात्रों के मानसिक स्तर के अनुकूल चित्र एवं उदाहरण आवश्यकता अनुसार होने चाहिए। सामान्य विद्यालय में कम से कम कौन-कौन सी समय सारणी बनाई जाती है? तो कक्षा अनुसार और अध्यापका अनुसार।
बच्चों में प्रोजेक्ट कार्य कराने की उपयोगिता बताएं। तो बालक को आत्म प्रेरित कर कार्य के लिए प्रोत्साहित करना, बालकों में सृजनात्मकता का विकास करना। शैक्षिक भ्रमण का महत्व बताएं। तो भ्रमण के अभाव में शिक्षा बुनियादी अनुभवों से दूर हो जाती है। इतिहास, भूगोल, विज्ञान आदि में भ्रमण अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। खेलकूद से बच्चों में किन किन पक्षों का विकास होता है? तो शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक, सामाजिक और राष्ट्रीयता आदि। शिक्षकों से संबंधित पंजिकाओं के नाम लिखिए। तो अध्यापकों को यानी अध्यापकों की उपस्थिति रजिस्टर, वेतन register, mid day meal register, सेवा पुस्तिका, पत्र व्यवहार रजिस्टर ये हो जाते हैं। वित्तीय अभिलेख कौन कौन से हैं? कैश बुक, शुल्क एकत्रीकरण रजिस्टर, वेतन भुगतान, रख रखाव, मिड डे मील। बीआरसी तथा एनपीआरसी में क्या अंतर है? तो बीआरसी ब्लॉक स्तर यानी ब्लॉक स्तर पर एवं एनपीआरसी न्याय पंचायत स्तर पर शैक्षिक गतिविधियां करते हैं। सार्वभौमिकरण का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो सार्वभौमिकरण सार्वभौमिकरण से तात्पर्य छह से चौदह वर्ष तक के सभी बालकों को शिक्षा उपलब्ध कराना है। उत्तर प्रदेश में राज्य परियोजना कार्यालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में। विद्यालय अभिभावक और समुदाय के बीच एक अंतर संबंध हो, इसे स्पष्ट करें। तो यहाँ पे आपका हो जाता है, ये क्वेश्चन आपका लघुत्तरीय का है, इसको बाद में देखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है यानी 2017 स्टार्ट हो जाता है। इसका जो अति लघुत्तरीय टाइप पहला क्वेश्चन से उसको देख लेते हैं। प्रबंधन से आपका क्या आशय? किसी कार्य को संबंधित व्यक्तियों के द्वारा पारस्परिक सहयोग से कुशलतापूर्वक संपन्न करने की प्रक्रिया ही प्रबंधन है। क्योंकि भाई आपका सब्जेक्ट कौन सा है ये, तो शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन है, तो प्रबंधन के बारे में तो आपको बहुत अच्छे से ही पता होना चाहिए। तो किसी काम को संबंधित व्यक्तियों के द्वारा यानी किसी कार्य को संबंधित व्यक्तियों के द्वारा पारस्परिक सहयोग से कुशलतापूर्वक संपन्न करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो प्रबंधन कहलाती है। तो इस तरह से इसको तो बहुत अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि जो सब्जेक्ट है उसी के बारे में आपको नहीं पता है तो फिर कैसे काम चलेगा। कक्षा शिक्षण हेतु अति आवश्यक सामग्रियों का उल्लेख कीजिए। तो बालक के अधिगम के लिए फर्नीचर उपकरणों की भूमिका के अतिरिक्त अन्य सामग्रियों का भी विशेष महत्व होता है, जो इस प्रकार है: श्यामपट्ट, चार्ट, मॉडल, मानचित्र, रेखा चित्र तथा आकृतियां, ग्राफ, विज्ञान शिक्षण सामग्री आदि हो जाती हैं। मानवीय प्रबंधन के प्रमुख घटक बताइए। तो विद्यालय में मानवीय प्रबंधन के प्रमुख घटक निम्नलिखित है: प्रधानाध्यापक, अध्यापक, छात्र समुदाय, ग्राम शिक्षा समिति, शिक्षक, अभिभावक संघ, छात्र शिक्षक संघ, ये हो जाते हैं। प्रभावी शिक्षक के गुण बताइए। तो एक सफल अध्यापक छात्र प्रेमी होता है, तथा वे शिक्षार्थियों के विकास में रुचि लेकर उनको कठिना, उनकी कठिनाइयों को दूर करने में हर वक्त तत्पर रहते हैं। यही चीज़ तो हो गई ना। अध्यापक का व्यक्तित्व प्रभावशाली होना चाहिए, अर्थात वो अपने संपर्क में आने वाले छात्रों एवं अन्य व्यक्तियों का आदर एवं स्नेह प्राप्त करने में सक्षम हो। अध्यापक शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ एवं चरित्रवान होना चाहिए। अध्यापक को अपनी योग्यता तथा क्षमता अनुसार पाठ्योत्तर क्रियाओं एवं खेलकूद में सहयोग प्रदान करना, ये सब चीज़ें हो जाती हैं। अध्यापक अनुदान धनराशि का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? तो इस अनुदान का उपयोग विद्यालय कल्याण समिति अथवा विद्यालय प्रबंधन समिति के द्वारा किया जाता है। विद्यालय के उपकरणों की मरम्मत हेतु बच्चों, यानी सेकंड नंबर पर हो जाता है, बच्चों के बैठने हेतु फर्नीचर, दरी, चटाई आदि खरीदने में, आवश्यक स्टेशनरी क्रय करने में, पुस्तकालय हेतु किताबें, समाचार पत्र, ब्लैक बोर्ड, चाक, डस्टर और जिला, प्रदेश, देश के नक्शे, ग्लोब, दीवार घड़ी आदि खरीदने हेतु, विद्यालय की सफाई हेतु आवश्यक सामग्री जैसे झाड़ू, कूड़ादान, कीटनाशक आदि खरीदने हेतु, विद्यालय सौंदर्यीकरण हेतु गमले एवं फूलों के पौधों की व्यवस्था करने हेतु, प्रधानाध्यापक कक्ष को सुसज्जित करने हेतु। शिक्षण अधिगम सामग्री की क्या भूमिका है? तो शिक्षण सहायक सामग्री शिक्षण अधिगम कार्यक्रम में मदद करते हैं या छात्रों को प्रभावी ढंग से और लंबी अवधि के लिए अवधारणाओं को सीखने और बनाए रखने में तथा शिक्षक को पाठ को प्रभावी ढंग से प्रस्तुत करने में मदद करता है। लर्निंग कॉर्नर क्या है? तो लर्निंग कॉर्नर अंग्रेजी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। लर्निंग का अर्थ है सीखना तथा कॉर्नर का अर्थ है कोना, अर्थात इसका शाब्दिक अर्थ हुआ सीखने का कोना। लर्निंग कॉर्नर से तात्पर्य है वो विशेष स्थान जो शिक्षार्थी के सीखने में सहायता प्रदान करता है। लर्निंग कॉर्नर में समस्त सामग्री व्यवस्थित एवं क्रमानुसार रखी जाती है, जिसे अधिगम में सहायता प्रदान होती है। पाठ्य पुस्तकों की क्या विशेषताएं होनी चाहिए? तो पाठ्य पुस्तकों की अग्र विशेषताएं होनी चाहिए, चित्र रंगीन और आकर्षक होने चाहिए, पाठ्यवस्तु सुस्पष्ट बोलचाल की भाषा में हो, बच्चों को अपने आप सीखने के अवसर हो, बच्चों को अपने सीखे जाने का यानी सीखने सीखे ज्ञान का स्वयं मूल्यांकन के अवसर हों, पाठ्य पुस्तकों से बच्चों को जिज्ञासु बनाया जा सके, पाठ्य वस्तु बच्चों के इस तरह अनुकूल एवं रोचक हो। समय सारणी क्यों बनाई जाती है? तो समय सारणी आपको पता है किस लिए बनाई जाती है कि यहाँ पर क्या होता है, कार्य करने के लिए एक निर्धारित समय सारणी है ना। विद्यालय कार्यों को निर्धारित समय में पूर्ण करने के लिए, सभी कार्यों में सामंजस्य बनाने के लिए, कार्यभार को कम करने के लिए, क्योंकि जब आप समय सारणी बनाएंगे उसके अनुसार वर्क करेंगे तो आपका सारे वर्क भी हो जाएंगे और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी भी नहीं होगी और वर्क भी आपके कंप्लीट हो जाएंगे।
पर्यवेक्षण से क्या आशय है? तो पर्यवेक्षण समझ लेते हैं। पर्यवेक्षण शब्द अंग्रेजी के सुपरविजन का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ होता है वह उच्च दृष्टि जो विद्यालय विकास को गति प्रदान कर सके। उसके कार्यक्रम विद्यालय की अपेक्षाओं के अनुरूप होने चाहिए, जिससे विद्यालय संगठन के सभी घटकों का समुचित विकास हो सके। पर्यवेक्षण का काम उन स्कूलों का मार्गदर्शन करना है जो समस्या के समाधान में सहायता प्रदान करता है। समेकित शिक्षा किसे कहते हैं? तो समेकित शिक्षा ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसके तहत निःशक्त बालक बालिकाओं की शिक्षा सामान्य बालकों की तरह पूर्ण की जाए, उसे समेकित शिक्षा कहा जाता है। डाइट मेंटर कौन होते हैं? तो कक्षा कक्ष में स्वयं पढ़ाकर सीधे सहायक और मार्गदर्शन बनकर शिक्षक संबंधी कठिनाइयों का निस्तारण करते हैं। विद्यालय भ्रमण द्वारा अनुभूत कठिनाइयों का संकलन एवं उसका विश्लेषण करते हैं, तत्पश्चात इसके समाधान हेतु उपाय करते हैं। स्थानीय परिवेश में उपलब्ध सामग्री एवं आदर्श पाठ प्रस्तुत करते हैं। खेल गतिविधि खेल गतिविधियों यानी सामग्री के प्रयोग को सुनिश्चित करते हैं। विद्यालय के प्रांगण, आकर्षक कक्षा कक्ष, शौचालय प्रयोग की प्रवृत्ति विकसित करने, बच्चों की शारीरिक स्वच्छता आदि के संबंध में शिक्षकों से बातचीत और कार्य योजना बनाकर उनको क्रियान्वित करने में सहायता देते हैं। एनपीआरसी के तीन प्रमुख कार्य बताएं। तो एनपीआरसी का पूरा नाम न्याय पंचायत केंद्र संदर्भ केंद्र है, ठीक है ना। न्याय पंचायत के सभी स्कूलों में कम से कम दो बार प्रभावी पर्यवेक्षण एवं निरीक्षण का कार्य किया जाएगा। यह केंद्र पंचायत स्तर पर शैक्षिक एवं शिक्षेतर कार्य अनुभवों गतिविधियों का केंद्र होगा। यह ब्लॉक संसाधन केंद्रों को अधिक प्रभावी बनाने हेतु इसके द्वारा प्रदत्त प्रशिक्षण एवं विद्यालयों प्रभावकारिता का निरीक्षण करके सुझाव व सहयोग प्रदान करेगा। खेलकूद के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं? तो खेलकूद के प्रमुख सिद्धांत इस प्रकार हैं। प्रत्येक छात्र को खेलकूद का अवसर देना, खेलकूद पर कुछ ही छात्रों का एकाधिकार न होने देना, प्रत्येक खेल के नियमों का पालन करना, खेल के अवसर पर अध्यापक की उपस्थिति अवश्य होना और मार्गदर्शन करना, कक्षावार छात्रों की प्रगति का आयोजन करना हो जाता है। उसके बाद आपका है खेलकूद के आयोजन में मौसम का ध्यान रखना और स्थानीय खेलों का समावेश किया जाना चाहिए। लोच का सिद्धांत क्या है? प्रबंधन साधन है ना कि साध्य। इस साध्य के ऊपर अधिकार नहीं चाहिए। साध्य तो बालक के व्यक्तित्व का बहुमुखी विकास है। पाठ्यक्रम, अध्यापन विधि, परीक्षा, समय सारणी, वास्तव में विद्यालय प्रबंधन का प्रत्येक पक्ष इस साध्य के लिए लगा है। अतः यह उचित है कि प्रबंधन को लचीला रखा जाए। यही लोच का सिद्धांत है, यानी प्रबंधन को लचीला रखना लोच का सिद्धांत हो जाता है। डाइट मेंटर के दो कार्य लिखिए।
तो डाइट मेंटर के दो कार्य देख लेते हैं। कक्षा कक्ष में स्वयं पढ़ाकर सीधे सहायक और मार्गदर्शन बनकर शिक्षण संबंधी अग्रलिखित कठिनाइयों का निस्तारण करते हैं। विद्यालय भ्रमण द्वारा मूलभूत कठिनाइयों का संकलन तथा उनका विश्लेषण करते हैं। तत्पश्चात इनके समाधान के लिए उपाय करते हैं। खेल गतिविधियों तथा शिक्षण सामग्री के प्रयोग को सुनिश्चित करते हैं। स्थानीय परिवेश में उपलब्ध सामग्री तथा अपने किट की सामग्री का उपयोग करते हुए आदर्श पाठ प्रस्तुत करते हैं। समुदाय को विद्यालय के प्रति आकर्षित करते हैं। बालिका शिक्षा के लिए समुदाय में चेतना जगाते हैं। अध्यापक डायरी से क्या अभिप्राय है? तो अध्यापक की दैनंदिनी उसके लिए एक मानचित्र के समान होती है। यह उसके कार्यों की रूपरेखा प्रदर्शित करती है। इसमें अध्यापक की वार्षिक तथा दैनिक क्रियाओं का वर्णन, शिक्षण विधियाँ, कार्य, गृह कार्य आदि का विवरण दिया जाता है। संस्थागत नियोजन को परिभाषित कीजिए या संस्थागत नियोजन का शाब्दिक अर्थ लिखिए या संस्थागत नियोजन से आप क्या समझते हैं। देखिए इस अट्ठारह, दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस, ये देखिए आया हुआ क्वेश्चन है, यानी आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। किसी शिक्षण संस्था द्वारा स्वानुभूत आवश्यकताओं तथा प्राप्त साधनों या उन साधनों जिनके प्राप्त होने की संभावना होने के आधार पर अपने विकास के लिए बनाया गया कार्यक्रम उस संस्था की योजना कहलाता है। इस योजना की अवधि लंबी भी हो सकती है और छोटी भी। समय सारणी के किन्हीं दो सिद्धांतों के नाम लिखिए। तो स्तर के अनुसार समय सारणी का निर्माण करना, छात्रों की स्थानीय आवश्यकताओं को दृष्टिगत रखना। उसके बाद है शाला कैलेंडर से क्या अभिप्राय है? तो शाला कैलेंडर विद्यालय की संपूर्ण वर्ष की मुख्य मुख्य गतिविधियों गतिविधियों एवं क्रियाओं का एक रेखा चित्र होता है या विद्यालय सत्र के प्रारंभ होने से पूर्व ही तैयार कर लिया जाता है, जिसमें विद्यालय अवकाश, मासिक, सत्रीय, अर्धवार्षिक व वार्षिक परीक्षाओं की तिथियों, प्रति यानी प्रवेश तिथि, विद्यालय चुनाव, विद्यालय वार्षिक समारोह, अभिभावक सम्मेलन आदि की संभावित तिथियाँ निश्चित कर दी जाती हैं। शिक्षक संदर्शिकाओं के कोई दो लाभ लिखिए। तो यह शिक्षकों का मार्गदर्शन करती है। इसके अध्ययन से शिक्षण अधिगम को प्रभावी बनाया जा सकता है। प्रबंधन के प्रमुख घटकों का नाम उल्लेख कीजिए। तो विकास का लक्ष्य, नियोजन के कार्यक्रम, कार्यक्रमों की व्यवस्था करना, प्रबंधन के कार्यों का आकलन करना, ये सभी हो जाते हैं। पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों के चार उद्देश्य लिखिए। तो यहाँ पे उद्देश्य हो जाते हैं छात्रों की मूल प्रवृत्तियों का शोधन एवं परिमार्जन करना, छात्रों को संपूर्ण सत्र व्यस्त रखना, छात्रों में नागरिक गुणों का विकास करना, छात्रों में सामाजिक भावना का विकास करना। तो ये सब हो जाते हैं। डाइट के किन्हीं दो विभागों का नाम उल्लेख कीजिए। तो सेवापूर्व शिक्षक प्रशिक्षण विभाग और कार्यानुभव विभाग हो जाता है। सफल नेतृत्वकर्ता के दो प्रमुख गुण लिखिए। तो कार्य का विभाजन शिक्षकों की योग्यता एवं रुचि के अनुरूप करना और कार्य निर्धारण में निष्पक्ष व्यवहार। विद्यालय परिसर में पर्यावरण संरक्षण हेतु आप क्या कर सकते हैं? तो छात्रों द्वारा यहाँ पे आपका हो जाता है विद्यालय परिसर में पर्यावरण संरक्षण हेतु आप क्या कर सकते हैं, तो छात्रों द्वारा विशेष दिवसों पर स्वच्छता अभियान चलाना और वृक्षारोपण तथा पर्यावरण जन जागरूकता के प्रति रुचि जागृत करना, ये हो जाते हैं विद्यालय परिसर में पर्यावरण संरक्षण हेतु। ठीक है ना, ये क्या कर सकते हैं, तो ये ये कर सकते हैं। और प्रार्थना स्थल पर बच्चों के व्यक्तित्व विकास हेतु आयोजित की जाने वाली दो क्रियाओं का उल्लेख कीजिए। तो छात्रों के द्वारा प्रतिदिन की न्यूज़ दी जाए और छात्रों द्वारा प्रतिदिन एक उत्तम विचार प्रस्तुत किया जाए। किन्हीं दो शिक्षण उपकरणों एवं शिक्षण में उनकी महत्ता का उल्लेख कीजिए। तो श्यामपट्ट, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, किन्हीं दो शिक्षण उपकरणों एवं शिक्षण में उनकी महत्ता का उल्लेख कीजिए। तो आप श्यामपट्ट लिख सकते हैं। श्यामपट्ट वह शिक्षण उपकरण है जिसकी सहायता से कक्षा कक्ष को जीवंत किया जाता है। यह उपकरण शिक्षा में अति प्राचीन काल से अपनी उपयोगिता सिद्ध कर रहा है। कंप्यूटर लैपटॉप, आज कंप्यूटर लैपटॉप एक अत्यंत आधुनिक शिक्षण उपकरण बन गया है जो नया तकनीक, जो नई तकनीकी से शिक्षा देने का सबसे सशक्त माध्यम है। तो इस तरह से आपका हो जाता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन है, विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का क्या महत्व है और प्रयोगशाला के महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो विज्ञान शिक्षण बिना प्रयोगशाला के संभव नहीं है। वैज्ञानिक तथ्यों की जांच करके ही तथ्यों के सत्य को जाना जाता है, तब विज्ञान विषय में प्रयोगशाला बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्राथमिक स्तरीय दो पाठ्य पुस्तकों के नाम लिखिए। तो कलरव और आपका हो जाता है रेनबो और ये आपका गिनतारा है ना, गिनतारा। मीना मंच के कोई दो उद्देश्य लिखिए। तो मीना मंच बालिकाओं को शिक्षा के प्रति जागरूक करना और बालिकाओं में शिक्षा के प्रति ललक और चेतना का विकास करना। समय सारणी के दो प्रमुख लाभ बताएं। तो समय सारणी के द्वारा स्कूल में कौन से विषय पढ़ाए जाते हैं इसका ज्ञान हो जाता है। विद्यालय में कितने अध्यापक हैं तथा कौन अध्यापक किस विषय को पढ़ाता है इसका ज्ञान हो जाता है। किन्हीं दो विद्यालयी अभिलेखों के नाम व उनके उपयोग बताएं। तो लॉग बुक, इस, इसके द्वारा विद्यालय विकास के क्रम का ज्ञान होता है। यह एक प्रकार की विद्यालय डायरी है जिसमें तथ्यों का विवरण दिया जाता है, जैसे विद्यालय की विशेष घटनाएं, नवीन पाठ्यपुस्तकों, यंत्रों, कोर्स आदि की प्रस्तावना, विद्यालयों के कार्य के घंटे, विद्यालय में निरीक्षण हेतु आए अधिकारियों के हस्ताक्षर आदि। स्कूल कैलेंडर यह विद्यालय सत्र के प्रारंभ होने से पूर्व ही तैयार कर लिया जाता है। इसमें विद्यालयी अवकाश, मासिक, सत्रीय, अर्धवार्षिक तथा वार्षिक परीक्षाओं की तिथियां, प्रवेश तिथि, विद्यालय चुनाव, विद्यालय वार्षिक समारोह, अभिभावक सम्मेलन आदि की संभावित तिथियां निश्चित कर दी जाती हैं।
बाल सरकार का गठन विद्यालय में क्यों किया जाता है? तो बाल सरकार का गठन विद्यालयों में छात्रों को सामाजिक जीवन का परिचय देने के लिए किया जाता है। एनसीईआरटी के कोई दो कार्य लिखिए। तो एनसीईआरटी के दो कार्य हो जाते हैं, स्कूली शिक्षा के विभिन्न स्तरों का स्वरूप एवं उनके स्तर मान को निर्धारित करना और स्कूली शिक्षा के विभिन्न स्तरों के लिए पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करना। सूचना का अधिकार अधिनियम का क्या उद्देश्य? सूचना का अधिकार अधिनियम का उद्देश्य नागरिकों को यह अधिकार देना है कि वह किसी भी सार्वजनिक प्राधिकरण के अधिकारी से किसी भी सूचना को प्राप्त कर सके, जिससे प्रशासन में पारदर्शिता और जिम्मेदारी को बढ़ावा मिले, भ्रष्टाचार पर रोक लग सके तथा सरकार और उसके सभी विभाग नागरिकों के प्रति जवाबदेह हों। पर्यवेक्षण का क्या उद्देश्य है? शिक्षकों, छात्रों तथा कर्मचारियों की समस्याओं से परिचित होना तथा उनका समाधान करना। विद्यालयों के प्रशासनिक ढांचे में उत्पन्न हुए दोषों का उन्मूलन करना। शिक्षण में उपयोगी किन्हीं दो शिक्षण अधिगम सामग्रियों के नाम व उनके उपयोग बताएं। तो चार्ट ये आपका हो जाता है। तो चार्ट शिक्षण की प्रभावी सामग्री है जो प्रत्येक को स्पष्ट करने में शिक्षण की बहुत मदद करती है। मॉडल भी प्रभावी शिक्षण अधिगम की सामग्री है, जहां हम जा नहीं पाते उन स्थलों तथा वस्तुओं का मॉडल चित्रण को जीवंत कर देता है। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्था एन आई ओ एस की स्थापना क्यों की गई है? तो मुक्त अध्ययन प्रणाली तथा दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से समाज के लाभ से वंचित वर्गों को विद्यालय शिक्षा के अवसर प्रदान करने के लिए ही राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान खोला गया है, एन आई ओ एस, ठीक है ना। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, प्रबंधन से आपका क्या आशय है या, या कुशल प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पे आपका हो जाता है किसी कार्य को संबंधित व्यक्तियों के द्वारा पारस्परिक सहयोग से कुशलतापूर्वक संपन्न करने की प्रक्रिया ही कुशल प्रबंधन कहलाती है। विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का क्या महत्व? देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, लेकिन देख लेते हैं। विज्ञान शिक्षण बिना प्रयोगशाला के संभव ही नहीं है। वैज्ञानिक तथ्यों की जांच करके ही तथ्यों के सत्य को जाना जाता है, तब विज्ञान विषय में प्रयोगशाला बहुत ही महत्वपूर्ण है। एन सी टी ई का पूरा नाम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद, एन सी टी ई का पूरा नाम, ठीक है ना, तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद। I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा होगा, तो एक लाइक तो बनता ही बनता है, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। शैक्षिक प्रशासन से आप क्या समझते हैं? तो उपलब्ध संसाधनों का दक्षतापूर्ण तथा प्रभावपूर्ण तरीके से उपयोग करते हुए लोगों के कार्यों में समन्वय करना ताकि लक्ष्यों की प्राप्ति सुनिश्चित की जा सके। आपदा प्रबंधन से आपका क्या आशय है? तो अचानक होने वाली एक विध्वंसकारी घटना जिसके व्यापक जाल माल की क्षति होती है, उस आपदा के कारण होने वाली हानि को कम करना और आने वाली आपदा से बचाव के लिए बचाव में किए जाने वाले प्रबंधन को आपदा प्रबंधन कहते हैं।
ग्राम शिक्षा समिति का कोई एक कार्य बताएं। तो ग्राम शिक्षा समिति का कोई एक कार्य देख लेते हैं। प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना, नियंत्रण एवं योजना प्रारूप बनाना, भवन निर्माण एवं अन्य प्रगति योजनाओं के विषय में जिला पंचायत को परामर्श देना। अभिलेख से आपका क्या आशय है? एक ऐसा दस्तावेज जो अति महत्वपूर्ण लिखित सरकारी को लिखित जानकारी को समेटे हुए हो तथा जिस पर लिखित सूचना बहुत महत्व रखती हो उसे अभिलेख कहा जाता है। यहाँ पे एक बार से फिर से देख लेते हैं अभिलेख से आपका क्या आशय है। तो ऐसा दस्तावेज जो अति महत्वपूर्ण लिखित जानकारी को समेटे हुए हो तथा जिस पर लिखित सूचना बहुत महत्व रखती हो उसे अभिलेख कहा जाता है। किन्हीं चार प्राकृतिक आपदाओं का नाम बताएं तो भूकंप, सुनामी, चक्रवात, ओलावृष्टि, बादल फटना, सूखा आदि। देखिए यही चीज, देखिए आपदाएं ये कौन सी हैं, तो ये प्राकृतिक आपदाएं। कहा था ना कि इस तरह का भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो देखिए आपका आया हुआ है मानवीय और आया हुआ है यानी आ भी सकता है। मानवीय संसाधन से आपका क्या आशय है? मानवीय संसाधन के निम्न बिंदुओं पर प्रकाश डालिए। तो यहाँ पे देख लेते हैं मानवीय शिक्षक और बच्चे और समुदाय, यानी मानवीय संसाधन के निम्न महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं। तो शिक्षक शिक्षक को राष्ट्र निर्माता कहा गया है। किसी राष्ट्र के सर्वांगीण विकास में उसकी शिक्षा व्यवस्था महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और शिक्षक बालक को सही दिशा देकर उनके ज्ञानवर्धन के साथ उसे मानवीय प्रवृत्ति की ओर अग्रसर करता है। अतः यह जरूरी है कि शिक्षक को अपने विषय का पूर्ण ज्ञान हो, वह प्रशिक्षित हो एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं में रुचि के साथ साथ बच्चों में व्यक्तिगत रुचि ले। बच्चे बच्चे हमारी शिक्षा व्यवस्था के लक्ष्य हैं, अतः बच्चों के समग्र नामांकन एवं ठहराव को ध्यान में रखना हमारा लक्ष्य है और उन्हें समय की आवश्यकता के अनुरूप शिक्षा प्रदान करना हमारा कर्तव्य है। समुदाय समुदाय शिक्षा से जुड़ी एक बड़ी समस्या है। यदि विद्यालय को समुदाय का सहयोग प्राप्त हो तो विद्यालय और बच्चों से जुड़ी विभिन्न कठिनाइयों का सामना किया जा सकता है। जैसे समुदाय के किसी डॉक्टर के माध्यम से बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण कराना और उनकी आख्या रखना, समुदाय के किसी विशिष्ट व्यक्ति के माध्यम से बच्चों के भ्रमण में सहयोग लेना आदि हो जाता है। उसके बाद है अभिभावक शिक्षक संघ का उद्देश्य बताएं। तो अभिभावक को शिक्षा के प्रति जागरूक करना या विद्यालय एवं अभिभावक के बीच की दूरी समाप्त करना या नामांकन एवं ठहराव सुनिश्चित करना, इस तरह से हो जाते हैं। यहाँ पे संस्थागत नियोजन को परिभाषित कीजिए या संस्थागत नियोजन का शाब्दिक अर्थ बताएं। तो किसी शिक्षण संस्था द्वारा स्व यानी स्वानुभूत आवश्यकताओं तथा प्राप्त साधनों या उन साधनों जिनके प्राप्त होने की संभावना होने के आधार पर अपने विकास के लिए बनाया गया कार्यक्रम उस संस्था की योजना कहलाता है। इस योजना की अवधि लंबी हो सकती है और छोटी भी हो सकती है।
विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का क्या महत्व है? तो प्रयोगशाला के महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये इस तरह का क्वेश्चन है या इस तरह का क्वेश्चन है, आप यही लिखेंगे। और ये देखिए कितनी बार रिपीट क्वेश्चन हुआ है, विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का महत्व। तो विज्ञान शिक्षण बिना प्रयोगशाला के संभव नहीं है। वैज्ञानिक तथ्यों की जांच करके ही तथ्यों के सत्य को जाना जाता है, अतः विज्ञान विषय में प्रयोगशाला बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्राथमिक स्तरीय दो पाठ्य पुस्तकों के नाम, तो यहाँ पे आपका कलरव गिनतारा है ना, और यहाँ पे रेनबो दिया हुआ है। तो मीना मंच के कोई दो उद्देश्य लिखिए। तो उद्देश्य बालिकाओं को शिक्षा के प्रति जागरूक करना और बालिकाओं में शिक्षा के प्रति ललक और चेतना का विकास करना। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो इकतालीस होते हैं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद में, ठीक है ना। समुदाय से आप क्या समझते हैं? तो समुदाय समुदाय शिक्षा से जुड़ी एक बड़ी समस्या है। यदि विद्यालय को समुदाय का सहयोग प्राप्त हो तो विद्यालय और बच्चों से जुड़ी विभिन्न कठिनाइयों का सामना किया जा सकता है, जैसे समुदाय के किसी डॉक्टर के माध्यम से बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण कराना और उसकी आख्या रखना, समुदाय के किसी विशिष्ट व्यक्ति के माध्यम से बच्चों के भ्रमण में सहयोग लेना आदि। विद्यालय के मानव संसाधन कौन कौन से हैं? तो शिक्षक, छात्र एवं समुदाय। समय सारणी की परिभाषा लिखिए। तो समय सारणी एक चार्ट है जो विद्यालय में किए गए जो विद्यालय में किए जाने वाले सभी क्रियाकलापों को दर्शाता है। वित्तीय प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? तो जे एफ ब्रेडले के अनुसार वित्तीय प्रबंधन व्यवसाय का वो क्षेत्र है जिसका संबंध पूंजी के विवेकपूर्ण उपयोग एवं पूंजी साधनों के सतर्क चयन से है, ताकि व्यय करने वाली इकाई अपने उद्देश्यों की प्राप्ति की ओर बढ़ सके। विद्यालय का हृदय किसे कहा जाता है? तो विद्यालय का हृदय पुस्तक व पुस्तकालय को कहा जाता है, और ऑप्शन में इस तरह का जो ऑप्शन होता है तो उसमें आपको पुस्तकालय पर टिक करना होता है। जब आपका पुस्तकालय नहीं है, क्योंकि पुस्तक व पुस्तकालय, भाई पुस्तकालय में ही तो पुस्तक होंगी ना, तो इसी को क्या कहा जाता है? हृदय कहा जाता है। विद्यालय संगठन का क्या उद्देश्य है? तो विद्यालय संगठन का उद्देश्य बालकों को ऐसे अवसर प्रदान करना है जिसमें उनकी समस्त जन्मजात शक्तियों का सामंजस्यपूर्ण विकास संभव हो सके। इसके अतिरिक्त उनकी मूल प्रवृत्तियों का उपयोग तथा शोधन एवं रुचियों का स्वस्थ प्रकाशन तथा परिष्करण हो सके। विद्यालय संगठन का मुख्य उद्देश्य उनका शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक तथा सामाजिक गुणों का विकास करना है। ग्राम शिक्षा समिति क्या है? शिक्षा को समुदाय से जोड़ने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम शिक्षा समिति का गठन किया गया है। प्रत्येक ग्राम सभा स्तर पर ग्राम शिक्षा समिति का गठन किया जाता है। ग्राम सभा का प्रधान इस समिति का अध्यक्ष होता है। विद्यालय अभिलेख के प्रकार बताएं। तो सामान्य अभिलेख, अध्यापकों से संबंधित अभिलेख, विद्यालयों से संबंधित अभिलेख।
और उपकरण संबंधी अभिलेख, वित्तीय अभिलेख ये हो जाते हैं। संस्थागत नियोजन एवं प्रबंधन के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो संस्था के लक्ष्यों के निर्धारण में सहायता मिलती है। निर्धारित लक्ष्यों की समय सीमा के अंदर पूर्ति संभव, संस्था की आवश्यकताओं की पहचान व उनकी पूर्ति करना संभव होता है। समस्याओं, कठिनाइयों की पहचान होती है व उन्हें दूर करने में मदद मिलती है। उपलब्ध संसाधनों का बेहतर व अधिकाधिक सदुपयोग किया जा सकता है। राज्य स्तर पर कार्य करने वाले किन्हीं दो अभिकरणों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। तो शिक्षा के अभिकरण में दो स्वरूप है, परिवार, समाज और समुदाय भी एक अभिकरण है तथा सभी तरह के विद्यालय दूसरे अभिकरण हैं। औपचारिक शिक्षा दूसरे अभिकरण तथा अनौपचारिक शिक्षा प्रथम अभिकरण में आजीवन मिलती है। औपचारिक शिक्षा यानी जिसके लिए एक निश्चित समय होता है, उसके लिए एक सिलेबस होता है, उसके लिए शिक्षक होते हैं, लेकिन अनौपचारिक शिक्षा कहीं भी कभी भी हम सीख सकते हैं, है ना। विद्यालय में खेल के मैदान का क्या महत्व समझाएँ। तो खेल के मैदान सभी उम्र के बच्चों के लिए शारीरिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए अलग-अलग अवसर प्रदान कर सकते हैं। उदाहरण के लिए स्लाइड और झूले संतुलन और समन्वय को बढ़ावा देते हैं। चढ़ाई वाले फ्रेम उनकी मांसपेशियों को मजबूत करते हैं और स्पर्श पैनल हाथ आंखों के कौशल के साथ मदद करते हैं। महिला प्रेरक दल को परिभाषित कीजिए। तो महिला प्रेरक समूह को संवेदनशील बनाने तथा अपने कर्तव्यों एवं दायित्वों के प्रति जागरूक करने के लिए प्रशिक्षण माइल तैयार किया जाता है और महिलाओं के नेतृत्व क्षमता व कौशल के विकास के लिए बालक बालिकाओं में विभेद की विचारधारा को समाप्त करने के लिए। मनोविज्ञानशाला की स्थापना किस उद्देश्य से की गई है? मनोविज्ञानशाला की स्थापना छात्र के मन में उठ रहे सवालों को समझने के उद्देश्य से की गई है। अभिभावक शिक्षक संघ का उद्देश्य बताएं। तो अभिभावक शिक्षक संघ अभिभावक को शिक्षा के प्रति जागरूक करना, विद्यालय अभिभावक के बीच की दूरी समाप्त करना, नामांकन एवं ठहराव सुनिश्चित करना। उसके बाद आपके देखिए 2021 के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। पाठ्य सहगामी क्रियाओं से आपका क्या आशय है? तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं से आशय उन क्रियाओं से जो पाठ्यक्रम के साथ साथ विद्यालय में कराई जाती है। पाठ्य सहगामी क्रियाओं से बच्चे चीज़ों का प्रयोग करना सीखते हैं। प्रबंधन एवं प्रशासन में क्या अंतर है? तो प्रशासन एक निर्धारक कार्य है जबकि प्रबंधन एक कार्यकारिणी कार्य है। शैक्षिक पर्यवेक्षण को परिभाषित कीजिए। तो शैक्षिक पर्यवेक्षण का अर्थ है स्कूल के अधिकारियों का एक सर्वव्यापी प्रयास जो संस्थान के सुधार के लिए शिक्षकों और अन्य शैक्षिक कर्मचारियों को नेतृत्व प्रदान करने के लिए निर्देशित है। संचयी अभिलेख पत्र में किसका लेखा रखा जाता है? तो संचयी अभिलेख छात्र का स्थायी अभिलेख होता है या छात्र का शैक्षिक इतिहास होता है जिसमें छात्र की उपस्थिति, स्वास्थ्य परीक्षा, अंक, विद्यालय की सूचनाएं होती हैं। जिला समन्वयक जिले के किस अधिकारी के अधीनस्थ कार्य करता है? तो जिला कलेक्टर।
समाहर्ता संभायुक्त कमिश्नर के अधीन कार्य करता है। किसके अधीन? तो जिला कलेक्टर। जिला समन्वयक जिले के किस अधिकारी के अधीन से कार्य करता है? जिला कलेक्टर और संभायुक्त कमिश्नर के अधीन कार्य करता है। भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष से प्रभावी हुआ? तो सूचना का अधिकार अधिनियम 12 अक्टूबर 2005 से प्रभावी हुआ। समेकित शिक्षा किसे कहते हैं? तो ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसके तहत निःशुल्क बालक बालिकाओं की शिक्षा सामान्य बच्चों की भांति पूर्ण की जाए, उन्हें समेक उसे क्या कहते हैं? तो समेकित शिक्षा कहते हैं। डाइट मेंटर कौन होते हैं? तो कक्षा कक्ष में स्वयं पढ़ाकर सीधे सहायक और मार्गदर्शन बनकर शिक्षण संबंधी अग्रलिखित कठिनाइयों का निस्तारण करते हैं। विद्यालय भ्रमण द्वारा अनुभूत कठिनाइयों का संकलन तथा उनका विश्लेषण करते हैं, तत्पश्चात इनके समाधान के लिए उपाय करते हैं। खेल गतिविधियों तथा शिक्षण सामग्री के प्रयोग को सुनिश्चित करते हैं। स्थानीय परिवेश में उपलब्ध सामग्री तथा अपने किट की सामग्री का उपयोग करते हुए आदर्श पाठ प्रस्तुत करते हैं। समुदाय को विद्यालय के प्रति आकर्षित करते हैं और बालिका शिक्षा के लिए समुदाय में चेतना जगाते हैं। उसके बाद है मीना मंच के कोई दो उद्देश्य लिखिए। तो बालिकाओं को शिक्षा के प्रति जागरूक करना, बालिकाओं में शिक्षा के प्रति ललक और चेतना का विकास करना। विद्यालय संगठन का क्या उद्देश्य है? विद्यालय संगठन का उद्देश्य बालकों को ऐसे अवसर प्रदान करना जिसमें उनकी समस्त जन्मजात शक्तियों का सामंजस्यपूर्ण विकास संभव हो सके। इसके अतिरिक्त उनकी मूल प्रवृत्तियों का उपयोग तथा शोधन एवं रुचियों का स्वस्थ प्रकाशन तथा परिष्करण हो सके। विद्यालय संगठन का मुख्य उद्देश्य उसका शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक तथा सामाजिक गुणों का विकास करना है। विद्यालय अभिलेख के प्रकार बताएं। तो सामान्य अभिलेख और अध्यापकों से संबंधित अभिलेख, विद्यालयों से संबंधित अभिलेख और उपकरण संबंधी अभिलेख और वित्तीय अभिलेख हो जाते हैं। मानवीय प्रबंधन क्या है? तो विद्यालय से संबंध रखने वाले प्रमुख मानवीय संसाधनों के नाम लिखिए। तो मानवीय प्रबंधन के तीन प्रमुख घटक होते हैं, बच्चे, शिक्षक तथा समुदाय। मानवीय प्रबंधन वह प्रयास है जिसके अंतर्गत सभी घटक मिलकर एक संस्था के हित में कार्य करते हैं। शैक्षिक प्रशासन से आपका क्या आशय है या आप क्या समझते हैं? तो उपलब्ध संसाधनों का दक्षतापूर्ण तथा प्रभावपूर्ण तरीके से उपयोग करते हुए लोगों के कार्यों में समन्वय करना ताकि लक्ष्यों की प्राप्ति सुनिश्चित की जा सके। किन्हीं चार प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखिए। देखिए फिर से ये रिपीटेड क्वेश्चन है, 2019, 2020 और 2021 में आ गया। भूकंप, सुनामी, चक्रवात, ओलावृष्टि, बादल फटना, सूखा आदि हो जाते हैं। शैक्षिक भ्रमण का महत्व बताएं। भ्रमण के अभाव में शिक्षा बुनियादी अनुभवों से दूर हो जाती है। विज्ञान, इतिहास, भूगोल आदि के भ्रमण अत्यंत आवश्यक हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षा अधिनियम कब से प्रभावी हुआ? तो 17 अगस्त उन्नीस सौ से। और मानवीय संसाधन के कोई दो उद्देश्य बताएं तो विकास के लिए सही अवसर देना, श्रमिकों हेतु अवसर उपलब्ध कराना। खेलकूद के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं? तो समुचित और असमित, एक खिलाड़ी और अनेक खिलाड़ी, और पूर्ण जानकारी और अपूर्ण जानकारी। संस्थागत नियोजन का शाब्दिक अर्थ, तो इस प्रकार का नियोजन संस्थाओं द्वारा किया जाता है। संस्थाएं अपनी आवश्यकताओं, संसाधनों को ध्यान में रखते हुए शैक्षिक नियोजन करते हैं। शिक्षक संदर्शिका से आप क्या समझते हैं? तो शिक्षा परियोजना परिषद लखनऊ द्वारा कक्षा एक से आठ तक कक्षावार विषयवार शिक्षक संदर्शिकाओं का प्रकाशन किया जाता है। समुदाय से आप क्या समझते हैं? तो समुदाय शिक्षा से जुड़ी एक बड़ी समस्या है। यदि विद्यालय को समुदाय का सहयोग प्राप्त हो तो विद्यालय और बच्चों से जुड़ी विभिन्न कठिनाइयों का सामना किया जा सकता है। जैसे समुदाय के किसी डॉक्टर के माध्यम से बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण कराना और उसकी आख्या रखना, समुदाय के किसी विशिष्ट व्यक्ति के माध्यम से बच्चों के भ्रमण में सहयोग लेना आदि। समय सारणी को परिभाषित कीजिए। समय सारणी की परिभाषा लिखिए। तो समय सारणी एक चार्ट है जो विद्यालय में किए जाने वाले सभी क्रियाकलापों को दर्शाता है। विद्यालय अभिलेख के प्रकार देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। विद्यालय अभिलेख के प्रकार इसमें हो जाते हैं आपके सामान्य अभिलेख, अध्यापकों से संबंधित अभिलेख, विद्यालयों से संबंधित अभिलेख, उपकरण संबंधी अभिलेख और वित्तीय अभिलेख। संस्थागत नियोजन एवं प्रबंधन के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो संस्था के लक्ष्यों के निर्धारण में सहायता मिलती है, निर्धारित लक्ष्यों के समय सीमा के अंदर पूर्ति संभव है। नियोजन करना है ना, संस्था की आवश्यकताओं की पहचान व उनकी पूर्ति करना संभव होता है। समस्याओं कठिनाइयों की पहचान होती व उन्हें दूर करने में मदद मिलती है। उपलब्ध संसाधनों का बेहतर व अधिकाधिक उपयोग किया जा सकता है। राज्य स्तर पर कार्य करने वाले किन्हीं दो अभिकरणों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। तो शिक्षा के अभिकरण में दो स्वरूप हैं, परिवार, समाज और समुदाय भी एक अभिकरण है तथा सभी तरह के विद्यालय दूसरे अभिकरण है। औपचारिक शिक्षा दूसरे अभिकरण तथा अनौपचारिक शिक्षा प्रथम अभिकरण में आजीवन मिलती है। विद्यालय में खेल के मैदान का क्या महत्व समझाएं। तो रिपीटेड क्वेश्चन है मगर देख लेते हैं। खेल के मैदान सभी उम्र के बच्चों के लिए शारीरिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए अलग अलग अवसर प्रदान कर सकते हैं। उदाहरण के लिए स्लाइड और झूले संतुलन और समन्वय को बढ़ावा देते हैं। चढ़ाई वाले फ्रेम उनकी मांसपेशियों को मजबूत करते हैं। स्पर्श पैनल हाथ आंखों के कौशल के साथ मदद करते हैं। महिला प्रेरक दल को परिभाषित कीजिए। तो महिला प्रेरक समूह को संवेदनशील बनाने तथा अपने कर्तव्य एवं दायित्वों के प्रति जागरूक करने के लिए प्रशिक्षण माइयल तैयार किया जाता है। महिलाओं में नेतृत्व क्षमता व कौशल के विकास के लिए बालक बालिकाओं में विभेद की विचारधारा को समाप्त करने के लिए। उसके बाद आपका क्वेश्चन है, राज्य शिक्षा संस्थान के कार्यों को बताएं। तो समितियों तथा परिषदों का निर्माण, शिक्षा के उद्देश्यों तथा निर्माण करने, पाठ्यक्रम को रचना करने तथा परीक्षा लेने एवं शिक्षा से संबंधित अन्य कार्यों को करने के लिए राज्य विभिन्न स्तरों पर राज्य कर्मचारियों तथा जनता के प्रति सहयोगों के सहयोग से विभिन्न परिषदों एवं समितियों का निर्माण करता है। प्रबंधन क्या है? विभिन्न लोगों के सहयोग से प्राप्त संसाधनों को की मदद से नियमों का पालन करते हुए लक्ष्य प्राप्त करने की प्रक्रिया ही प्रबंधन है। अथवा प्रबंधन व प्रक्रिया जो व्यवस्थापक द्वारा संपादित की जाती है या किसी भी कार्य के संपादन का प्रथम तथा महत्वपूर्ण चरण है। S C E R T का पूरा नाम बताएं तो राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। शैक्षिक भ्रमण का क्या महत्व है? तो भ्रमण के अभाव में शिक्षा बुनियादी अनुभवों से दूर हो जाती है। विज्ञान, इतिहास, भूगोल आदि के भ्रमण अत्यंत आवश्यक हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप लोगों के अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। अब लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को देखेंगे। आप लोगों के अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। यहाँ पर लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे जो कि आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। क्वेश्चन आपका हो जाता है, विद्यालय अभिभावक और समुदाय के बीच एक संबंध है, इसे स्पष्ट करें। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है तथा शिक्षा ही उसे समुदाय से जोड़कर सामाजिक प्राणी बनाती है। सतत शिक्षा के द्वारा ही व्यक्ति अपना अधिकतम विकास करता हुआ समाज को नैतिक, आर्थिक तथा सामाजिक आवश्यक आवश्यकताओं को समझता है और उनकी पूर्ति का पालन करता है, यानी प्रयत्न करता है। इस प्रक्रिया के द्वारा समाज का निरंतर विकास होता रहता है, उनके आदर्शों का विकास होता रहता है और साथ इसमें नवीन मूल्य भी विकसित होते हैं। इसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु समुदाय में विद्यालयों की स्थापना की थी। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, सीखने सिखाने की प्रक्रिया में वित्तीय प्रबंधन किस प्रकार सहायक है, स्पष्ट कीजिए। तो उत्तम शिक्षा व्यवस्था शिक्षा विकास का एक आधार है और अच्छी शिक्षा व्यवस्था की वित्तीय व्यवस्था पर निर्भर करती है। प्रशासनिक दृष्टि से शिक्षा वित्त दिन प्रतिदिन अधिक महत्वपूर्ण होता जा रहा है। शिक्षा वित्त का अर्थ शैक्षिक वित्त शैक्षिक उद्देश्यों को पूरा करने हेतु साधन है, साध्य नहीं। यह सत्य है कि कार्मिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होते हुए भी शिक्षा वित्त की अपनी समस्याएं हैं। शिक्षा संबंधी आवश्यकताएं संस्थागत विद्यालयों में लगातार बढ़ती जा रही हैं। इससे वित्त जुटाने संबंधी जटिलताएं भी बढ़ती जा रही हैं। शिक्षा के लिए धन किन साधनों से प्राप्त किया जा जाए और किन मदों में प्राथमिकता के आधार पर खर्च किया जाए, यह भी एक समस्या के रूप में उभरा है। समय सारणी एक ऐसा चार्ट है जो विद्यालय में किए जाने वाले कार्यकलापों को दर्शाता है। सहमति के आधार पर व्याख्या कीजिए। समय सारणी विद्यालय क्रियाकलापों को व्यक्त करती है। इससे निम्नलिखित बातों का पता चलता है। स्कूल में काम करने के घंटे, जैसे विद्यालय कब प्रारंभ होता है, कब समाप्त होता है तथा मध्यावकाश कब और कितने समय का होता है। इसके द्वारा यह भी पता चलता है कि स्कूल में कौन-कौन से विषय पढ़ाए जाते हैं। विद्यालय में अध्यापकों की संख्या तथा उनका नाम भी समय सारणी से ज्ञात होता है। अभिभावकों के मध्य कार्य का वितरण किस प्रकार किया जाता है तथा प्रति अध्यापक कार्यभार का ज्ञान भी समय सारणी द्वारा होता है। विद्यालय परिसर में कक्षों की संख्या का ज्ञान भी समय सारणी से होता है। समय सारणी द्वारा यह भी ज्ञात होता है कि कौन सी कक्षा किस कक्षा यानी कौन सी कक्षा किस कक्ष में बैठी है। समय सारणी से यह भी ज्ञात होता है कि कौन सा शिक्षक कब खाली होगा। समय सारणी से ये भी इंगित करती है कि क्या किसी विषय में कोई निश्चित समय दिया गया है। समय सारणी द्वारा विद्यालय में संचालित होने वाले पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का भी ज्ञान प्राप्त होता है। विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों का आयोजन क्यों आवश्यक है, बिंदुवार विवरण दीजिए। तो विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों के आयोजन का महत्व मूल प्रवृत्तियों का शोधन व परिमार्जन, नागरिकता के गुणों का विकास, सामाजिक भावना का विकास, अवकाश के समय का सदुपयोग, ज्ञान का व्यवहारिक प्रयोग, स्व अनुशासन बनाए रखने में सहायक, किशोर अवस्था की आवश्यकताओं की पूर्ति, मानसिक स्वास्थ्य का विकास, शैक्षणिक महत्व, मनोरंजनात्मक महत्व, ये सभी हो जाते हैं। उसके बाद सौंदर्यात्मक महत्व, सीखने तथा कमाने के सिद्धांत पर आधारित नैतिकता का विकास। समेकित शिक्षा क्या है, इस संदर्भ में जिला समन्वयक के मुख्य दायित्व बताएँ। तो समेकित शिक्षा से आशय इस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था जिसके तहत निःशक्त बालक बालिकाओं की शिक्षा सामान्य बालकों की तरह ही पूर्ण की जाए, उसे समेकित शिक्षा कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, विद्यालय में प्रबंधन प्रक्रिया के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो वर्तमान समय में विद्यालय प्रबंधन की समस्या अत्यधिक व्यापक है और जटिल हो गई है, क्योंकि आज छात्रों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है, इसलिए विद्यालय विद्यालय के कार्य क्षेत्र का भी विस्तार हो रहा है। नई नई विधियों, प्रविधियों तथा मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों को पाठ्यक्रम तथा पाठ्य सहगामी में स्थान दिया जा रहा है। माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु आधुनिक मनोवैज्ञानिक अनुसंधानों, बुद्धि एवं योग्यता परीक्षाओं का विद्यालयों में प्रयोग बढ़ रहा है, जिससे विद्यालय के समाज तथा राष्ट्र के प्रति उत्तरदायित्वों में निरंतर वृद्धि हो रही है। इसलिए विद्यालय प्रबंधन का महत्व भी बढ़ता जा रहा है। विद्यालय भवन को आकर्षण बनाने में समुदाय की भूमिका स्पष्ट कीजिए। तो विद्यालय भवन को आकर्षण बनाने में समुदाय की भूमिका, विद्यालय भवन में तथा उसके आसपास आसपास वृक्ष लगाने चाहिए। विद्यालय भवन में खेल के मैदान के लिए चिकनी तथा पानी सोखने वाली मिट्टी का प्रयोग किया जाए। विद्यालय भवन के उद्यान में सामयिक फूल लगाए जा चा, लगाने चाहिए। वह उस उद्यान के चारों ओर कांटे वाले तार लगाने चाहिए।
मुख्य मार्ग के दोनों ओर ईंटों की पंक्तियाँ हों जो सफ़ेद रंग से पुती हुई हों, दीवारों व मुख्य भवन पर सफ़ेदी की गई हो यानी की हुई हो। बच्चों की शारीरिक अभिवृद्धि को ध्यान में रखकर कुर्सी व डेस्क की व्यवस्था की जाती है, क्यों स्पष्ट कीजिए। तो फर्नीचर का निर्माण करते समय इस बात का ध्यान देना चाहिए कि वह किस कक्षा के छात्रों के लिए बनाया जा रहा है और उसकी अनुमानित आयु क्या होगी। फर्नीचर को व्यक्ति विशेष की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर बनवाना चाहिए। फर्नीचर में कुर्सी की ऊंचाई इतनी होनी चाहिए कि छात्र के पैर हवा में ना हिलते रहें, बल्कि फर्नीचर ऐसा हो जिसके पैरों को ज़मीन पर टिकाया जा सके। कुर्सी के सामने भी इतना स्थान होना चाहिए जिससे छात्र अपने पैरों को आवश्यकता पड़ने पर सुविधा के साथ फैला सके। जहाँ तक संभव हो प्रत्येक कक्षा में फर्नीचर व्यवस्था पंक्तिबद्ध रूप से हो जिससे आगे बैठने वाले छात्र पीछे बैठने वाले छात्रों के लिए बाधा ना बने। कुर्सी की सीट इतनी चौड़ी होनी चाहिए जिससे छात्र की जांघों की लंबाई का दो बटा तीन भाग कुर्सी की सीट पर टिका रहे। कुर्सी का अगला किनारा गोलाई युक्त हो जिससे रक्त वाहिनियों पर बुरा प्रभाव ना पड़े। कुर्सी का पिछला हिस्सा ऐसा हो जिससे छात्रों की कमर को थकने पर सहारा मिल सके। डेस्क की ऊंचाई इतनी हो जिससे लिखते समय छात्रों को उचकने की ज़रूरत ना हो। डेस्क की ऊंचाई कुर्सी की ओर से इतनी होनी चाहिए कि वह छात्रों की नाभि को छुए। डेस्क की चौड़ाई लगभग 18 इंच हो। डेस्क तथा कुर्सी दोनों की टांगों की व्यवस्था ऐसी हो जिससे उसकी ऊंचाई को एक बटा चार इंच के गुणकों में घटाया या बढ़ाया जा सके, जिससे प्रत्येक बालक की ऊंचाई के अनुकूल उसकी व्यवस्था हो सके। विद्यालय में शौचालय की आवश्यकता पर महत्व प्रकाश डालिए। तो छात्रों हेतु विद्यालय में उन उनकी संख्या के अनुपात में पर्याप्त शौचालय होने चाहिए। लड़के तथा लड़कियों के लिए पृथक मूत्रालय होने चाहिए। प्रत्येक संडास में फ्लैश की व्यवस्था हो तथा पानी का उचित प्रबंधन प्रबंध होना चाहिए। मूत्रालयों में स्वच्छता बनाए रखने के लिए टाइल्स लगी होनी चाहिए। शौचालय की धुलाई नियमित रूप से होनी चाहिए। शौचालयों की सफाई फिनाइल डालकर करवानी चाहिए, परंतु वास्तविकता यह है कि हमारे विद्यालयों में शौचालय की उचित व्यवस्था पर ध्यान नहीं दिया जाता है। बहुत से विद्यालयों में तो शौचालय ही नहीं हैं और नहीं होते हैं, और यदि हैं भी तो उनका रखरखाव इतना ख़राब हो इतना ख़राब होता है कि वहाँ दुर्गंध आती है। कुछ विद्यालयों में शौचालय में पानी की उचित व्यवस्था भी नहीं होती है, इसलिए वे बहुत ही गंदी स्थिति में होते हैं, जिसका बुरा प्रभाव विद्यालय के स्वच्छ वातावरण पर पड़ता है। गंदे मूत्रालयों में पेचिश, डायरिया, हैजा आदि रोगों के फैलने का डर बना रहता है और बच्चों को इस बात का भी प्रशिक्षण देना चाहिए कि वे मूत्रालय के प्रयोग के बाद हाथ धोएं।
उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है, मानवीय प्रबंधन क्यों आवश्यक है, इसमें किन किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। तो मानवीय प्रबंधन की आवश्यकता, मानवीय प्रबंधन भी धन के प्रबंधन का ही एक दूसरा रूप है। यदि मानवीय शक्ति योग्यता का व्यक्ति उचित प्रकार से प्रबंधन कर लेता है तो उसका धन वे कम हो जाता है। दूसरे शब्दों में धन का बाहर न जाना भी धन का आना माना जाता है। विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों का आयोजन क्यों आवश्यक है, बिंदुवार विवरण दीजिए। तो विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों के आयोजन का महत्व, मूल प्रवृत्तियों का शोधन व परिमार्जन, नागरिकता के गुणों का विकास, सामाजिक भावना का विकास, अवकाश के समय का सदुपयोग, ज्ञान का व्यवहारिक प्रयोग, स्वयं अनुशासन बनाए रखने में सहायक, किशोर अवस्था की आवश्यकताओं की पूर्ति, मानसिक स्वास्थ्य का विकास, शैक्षणिक महत्व, मनोरंजनात्मक महत्व ये हो जाता है। सौंदर्यात्मक महत्व, सीखने तथा कमाने के सिद्धांत पर आधारित नैतिकता का विकास। जल ही जीवन है को स्पष्ट करते हुए बताइए कि विद्यालय में बच्चों को स्वच्छ पेयजल कैसे उपलब्ध कराया यानी उपलब्ध हो सकता है, ठीक है ना। तो विद्यालयों में पेयजल की व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए टैंक बनवाए जाते हैं, जिससे नल की फिटिंग लगाकर बच्चों के लिए पेयजल की व्यवस्था की जाती है। ये पानी की टंकियां सीमेंट या प्लास्टिक की हो सकती हैं। टंकियों की समय समय पर सफाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि यदि पानी गंदा हो जाए तो बालकों का स्वास्थ्य खराब हो जाता है। यदि इसकी देखभाल न की जाए तो पानी रिसने लगेगा, जिससे टंकी शीघ्र ही खाली हो जाएगी तथा पानी के लिए यानी पीने के लिए पानी उपलब्ध ना होगा। और पानी को साफ रखने के लिए पानी की टंकी में लाल दवाई अर्थात पोटेशियम परमैंगनेट या ब्लीचिंग पाउडर उचित अनुपात में डालना चाहिए। यदि पानी की व्यवस्था घड़ों में की गई है तो उनको ढककर रखना चाहिए। जहां पेयजल की व्यवस्था है उस स्थान पर गंदा पानी एकत्रित नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है, शासन द्वारा प्राप्त धनराशि का उपयोग करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो अध्यापक तथा शिक्षकों के लिए जरूरी है कि उत्तर प्रदेश सरकार के राजकोष से प्राप्त धन राशि का विद्यालय हित में प्रयोग करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान अवश्य रखें। क्रय भुगतान के लिए निर्धारित नियमों का पालन हो, तर्कसंगत प्रक्रिया के अंतर्गत वस्तुओं को क्रय किया जाए, क्रय की जाने वाली वस्तु के लिए निर्धारित बजट सीमा में उपयोग अवधि को ध्यान में अवश्य रखें, क्रय की जाने वाली वस्तुओं की गुणवत्ता का स्तर अवश्य सुनिश्चित करें। शिक्षक एवं शिक्षार्थी द्वारा विद्यालय के पुस्तकालय का बेहतर उपयोग किस प्रकार किया जा सकता है? तो पुस्तकालय की व्यवस्था ने अब वैज्ञानिक रूप धारण कर लिया। इसकी व्यवस्था है तो निम्नलिखित जनतांत्रिक वैज्ञानिक बातों को ध्यान में रखना आवश्यक है। शानदार पुस्तकालय भवन तथा सज्जा। पुस्तकालय हेतु सबसे प्रथम आवश्यकता एक अच्छे भवन और उपयुक्त सज्जा की है। पुस्तकालय के साथ ही वाचनालय भी संलग्न होना चाहिए। प्रशिक्षित पुस्तकालय। उचित रूप से पुस्तकालय के संचालन के लिए एक प्रशिक्षित पुस्तकालय होना चाहिए।
जो व्यवस्था का सुसंचालन कर सके। उचित पुस्तकों का संकलन, पुस्तकों का चयन करते करने हैं तो कुशल शिक्षकों की एक समिति बना दी जाए। यह सभी लोग यह लोग सभी विषयों के शिक्षकों से पुस्तकों की सूची प्राप्त कर लें तथा उन पर विचार करके छात्रों की आयु, योग्यता स्तर तथा आवश्यकता अनुसार तथा अध्यापकों की आवश्यकता के अनुसार सभी विषयों पर उत्तम तथा आकर्षक पुस्तकें क्रय करने की व्यवस्था करें। पत्र पत्रिकाओं का चुनाव वाचनालय हेतु प्रत्येक विषय से संबंधित अच्छी पत्र पत्रिकाएँ मंगवाई जाएँ और उचित स्थान पर उचित रूप से रखी जाएँ। पुस्तकों के अध्ययन के लिए प्रोत्साहन। अध्यापक कक्षा में पढ़ाते समय पुस्तकों की चर्चा करें, उनके पृष्ठ आदि का भी संकेत कर दें जो पुस्तकों को पढ़कर करना पड़े। समय समय पर पुस्तकों को पढ़कर अपने विचार विचार प्रकट करने के लिए उन्हें प्रोत्साहन दिया जाए। आवश्यकता अनुसार इनाम की भी व्यवस्था की जाए। पुस्तकों का वितरण, पुस्तकों का वितरण उनके संकलन से कहीं ज़्यादा उपयोगी है। जिन पुस्तकों का संदर्भ आया है वे उपलब्ध हों और नियमित दी और ली जाएं तो अधिक से अधिक छात्र लाभ उठा सकते हैं। समय तालिका में पुस्तकालय के घंटों की व्यवस्था, विद्यालय की समय तालिका में ही पुस्तकालय के अध्ययन की व्यवस्था कर दी जाए। छात्र उस घंटे में अनिवार्य रूप से पुस्तकालय में बैठें और पुस्तकें पढ़ें। इस कार्य की सुचारू रूप से चलाना हो अथवा वाचनालय वार्तालाप कक्ष बन जाएगा। विद्यालय में खेलकूद की व्यवस्था करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो विद्यालय में खेलकूद की व्यवस्था करते समय निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान रखना चाहिए। छात्रों के स्वास्थ्य की रक्षा की व्यवस्था की जाए। खेलकूद के आयोजन के लिए प्रशिक्षित शिक्षकों को ही अनुमति दी जाए। खेलों में विविधता रखी जाए। छात्रों एवं छात्रों एवं छात्राओं हेतु खेलने की अलग अलग व्यवस्था हो। खे, खेलों में अनुशासन रखा जाए। खेल बालक बालिकाओं की रुचि के अनुसार हो। खेल को खेल की भावना से खेला जाए। विद्यालय अभिलेखों की सूची बनाए। किन्हीं दो अभिलेखों की विषय वस्तु का वर्णन कीजिए। तो विद्यालय अभिलेख, अध्यापक उपस्थिति पंजिका, छात्र उपस्थिति पंजिका, पत्र व्यवहार पंजिका, आय व्यय पंजिका, ग्राम शिक्षा समिति आय व्यय पंजिका, छात्रवृत्ति वितरण पंजिका, कोटेशन रख रखाव पंजिका। अध्यापक उपस्थिति पंजिका यह रजिस्टर प्रधानाध्यापक के कक्ष में अथवा कार्यालय में प्रारंभ होने के पूर्व ही रखा जाना चाहिए, जिससे विद्यालय के प्रत्येक अध्यापक तथा अन्य कर्मचारीगत अपने नाम के समक्ष उस विधि में अपने हस्ताक्षर तथा आने का समय लिख सकें। विद्यालय से अवकाश पर रहने वाले शिक्षक के नाम के सामने की पूर्ति प्रधानाध्यापक की करनी चाहिए। छात्र पंजिका यानी छात्र उपस्थिति पंजिका तो प्रत्येक संस्था हेतु एक उपस्थिति रजिस्टर या पंजिका होती है, उसमें उस कक्षा के समस्त छात्रों की उपस्थिति या अनुपस्थिति का चिन्ह लगाया जाता है। इस रजिस्टर से यह पता लगाया जाता है कि छात्र प्रत्येक महीने में कितने दिन उपस्थिति अनुपस्थिति रहता है। विद्यालय में अवकाश।
किस जयंती आदि के कारण हुआ है, इसका भी उल्लेख रहता है। इसमें ही छात्र का शुल्क विवरण भी अंकित रहता है। छात्र को परिवर्तन, उन्नति एवं असफलता का वितरण यानी विवरण भी इसी रजिस्टर में होता है। सामुदायिक सहभागिता से आप क्या समझते हैं? नामांकन वृद्धि तथा हास्य दर की कमी में समुदाय किस प्रकार से सहयोगी हो सकता है? तो बालक की शिक्षा उसके परिवार से शुरू होती है। जैसे जैसे बालक बड़ा होता है, उसका परिवार के बाहर के लोगों से भी संपर्क बढ़ता है। वो मोहल्ले तथा गांव के अन्य बच्चों के साथ खेलता कूदता है, मेलों में जाता है, जुलूसों तथा उत्सवों में भी समुदाय के अन्य लोगों के कार्यों में सक्रिय भाग निभाता है। वह इन सभी कार्यों तथा क्रियाओं द्वारा कुछ न कुछ सीखता है। इस प्रकार बालक के रहन सहन, बोलचाल, आदत, आचार और विचार, स्वभाव, वेशभूषा तथा रुचि पर अप्रत्यक्ष रूप से समुदाय की छाप पड़ती है और वह वैसा ही बन जाता है जैसा समुदाय उसे बनाना चाहता है। समुदाय के आदर्श उसे प्रभावित करते हैं। समुदाय के लोग उसे मूल्यों तथा परंपराओं की जो जानकारी देते हैं उन्हें वह अपना लेता है। समुदाय का यही योगदान समुदाय की भागीदारी है। सामुदायिक भागीदारी समुदाय के कर्तव्य। विद्यालय जब अभिभावकों को आमंत्रित करता है तो उसे अनिवार्य रूप से शामिल हो। बालकों को विद्यालय के नियमों के अनुसार कार्य करने के लिए अभिप्रेरित करे। बच्चों को समय पर विद्यालय भेजे तथा बच्चे के विद्यालय न जाने पर अवकाश पत्र भेजकर सूचित करें। विद्यालय में शिक्षकों के साथ निरंतर संपर्क में रहें। प्रगति विवरण प्राप्त करने के बाद सुधार के लिए स्वयं शिक्षकों से संपर्क करें। बालकों की प्रतिदिन की विद्यालय गतिविधियों में रुचि लें और बालक के घर आने पर उसके विद्यालय कार्यों का निरीक्षण करें। विद्यालय द्वारा प्रदत्त कार्यों को पूरा करने में बालकों को सहयोग प्रदान करें। तो इस तरह से हो जाता है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, नेतृत्व का आशय स्पष्ट कीजिए। कार्य की सफलता में कुशल नेतृत्व की क्या भूमिका होती है? तो समाज में नेतृत्व का विशेष स्थान होता है। नेता के बिना समाज के विभिन्न क्षेत्रों में परिवर्तन लाना कठिन होता है। वर्तमान मान्यताओं ने शैक्षिक प्रशासन को सामाजिक नायकत्व का दायित्व सौंपा है। अब शिक्षा प्रशासन मात्र शिक्षात्मक गतिविधियों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि शैक्षिक समस्याओं के समाधान के लिए स्थानीय पहल को गतिशील बनाकर उसे निराकरण के लिए मार्गदर्शन भी देता है। सामाजिक परिवर्तन के महत्वपूर्ण साधन के रूप में जहां शिक्षा एक और भौतिक साधनों के विकास का कार्य करती है, वहीं दूसरी ओर मानव संसाधनों के संवर्धन तथा प्रगति का कार्य भी करती है। आज शैक्षिक प्रशासन में नेतृत्व के गुणों को भी पाया जाना आवश्यक समझा जा सकता है। यानी कहने का मतलब यह है कि किसी का नेतृत्व बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी वर्क आप करें तो नेतृत्व यानी नेता का होना बहुत ज़रूरी है। जब नेता होगा तभी तो नेतृत्व हो पाएगा, है ना। नेतृत्व शब्द को अंग्रेजी में लीडरशिप कहा जाता है, जिसका अर्थ है नेतृत्व प्रदान करना या नेतृत्व किसी भी क्षेत्र तथा दिशा में हो सकता है। आजकल नेतृत्व शब्द को प्रशासन से जोड़ दिया जाता है और यह माना जाने लगा है कि कार्य की सफलता में कुशल नेतृत्व की महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
अध्यापक दैनंदिनी शिक्षक के कार्यों का दर्पण है, कथन की व्याख्या कीजिए। तो शिक्षक डायरी से आशय उस अभिलेख से जिसमें एक शिक्षक वर्ष भर की गतिविधियों का लेखा जोखा दैनिक आधार पर रखता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, विद्यालय भवन को आकर्षक बनाने में समुदाय की भूमिका स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे हो जाता है विद्यालय भवन में तथा उसके आसपास के वृक्ष लगाने चाहिए। विद्यालय भवन में खेल के मैदान के लिए चिकनी तथा पानी सोखने वाली मिट्टी का प्रयोग किया जाना चाहिए। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे विद्यालय में प्रबंधन में प्रधानाध्यापक, शिक्षक एवं बच्चों की भूमिका का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आपका हो जाता है विद्यालय प्रबंधन में प्रधानाध्यापक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि विद्यालय एक संस्था है। किसी भी संस्था को सुचारू रूप से चलाने हेतु तो एक पदाधिकारी की आवश्यकता होती है। यह पदाधिकारी विद्यालय का प्रधानाध्यापक होता है। प्रधानाध्यापक यदि विद्यालय की धुरी है तो विद्यालय के बच्चे एक महत्वपूर्ण इकाई है। बच्चों के सर्वांगीण विकास हेतु विद्यालय क्रियाकलाप का सुचारू रूप से संचालन प्रधानाध्यापक का दायित्व है। विद्यालय प्रबंधन में प्रधानाध्यापक की भूमिका नीचे दी गई है। शैक्षिक दायित्व, अध्यापक मूल्यांकन, प्रशासनिक दायित्व, शिक्षकों का कार्य विभाजन, विद्यालय का प्रशासन, आर्थिक दायित्व, वेतन संबंधी कार्य, छात्रवृत्ति संबंधी कार्य, अन्य आर्थिक कार्य, सामुदायिक सहयोग संबंधी कार्य हो जाते हैं। तो इसमें आपका अभिभावकों से सहयोग, अधिकारियों से संपर्क, ग्राम शिक्षा समिति से संपर्क, शिक्षकों की भूमिका, शिक्षक प्रधानाध्यापक तथा का सहयोगी होता है। प्रधानाध्यापक के निर्देशन में शिक्षक कार्य करता है। प्रधानाध्यापक की सफलता एवं आदर्श विद्यालय की कोटि में विद्यालय को पहुँचाने में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। शिक्षकों का दायित्व इस प्रकार है: अपने ज्ञान को अद्यतन करना, साथ ही शिक्षकों के साथ अपने अनुभव तथा समस्याएँ बांटना। उसके बाद यहाँ पे आपका हो जाता है नवीन शिक्षण विधाओं को विकसित करने का प्रयास करना, गतिविधियों का सहायक सामग्री से संबंधी नवाचार व अपने विचारों का आदान प्रदान करना, पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों की योजना बनाना। बच्चों की भूमिका, बच्चे विभिन्न प्रकार के विद्यालय प्रबंधन में सहायता करते हैं। कक्षा में शिक्षक की सहायता करता है करना, कक्षा की बैठक व्यवस्था में सहयोग करना, विद्यालय की साफ सफाई व साज सज्जा में सहायता कर सकते हैं, स्वास्थ्य व स्वच्छता जैसे विषयों में जागरूक कर सकते हैं, कक्षा की साफ सफाई में सहायता कर सकते हैं, वृक्षारोपण कर सकते हैं। संस्थागत नियोजन की आवश्यकता क्यों है? संस्थागत नियोजन की आवश्यकता के कारण यह शैक्षणिक आयोजन को उचित दिशा प्रदान करता है। शिक्षकों की स्वतंत्रता तथा रचनात्मकता को प्रोत्साहित करने के लिए इसकी आवश्यकता पड़ती है। इसके द्वारा स्कूल की प्रगति के लिए साधनों के प्रयोग को निश्चित किया जाता है और इससे छात्रों, अध्यापकों तथा प्रधान यानी प्राचार्य की भूमिका को निश्चित किया जाता है। इससे समस्या केंद्रित होने के कारण भी आवश्यक माना जाता है। विद्यालयों के गुणवत्तापूर्ण प्रबंधन में विद्यालय प्रबंधन समिति की क्या भूमिका होती है? तो विद्यालय प्रबंधन समिति ही विद्यालय के प्रबंधन के प्रति उत्तरदायित्व होती है, ठीक है, उत्तरदायी होती है। प्रबंधन समिति के सभी सदस्य सामूहिक रूप से प्रबंध बनाने के लिए कार्य करते हैं। इससे विद्यालय की व्यवस्था गुणवत्तापूर्ण बन जाती है, क्योंकि प्रबंधन मानवीय तथा भौतिक स्रोतों के समन्वय से स्थापित करने की प्रक्रिया। इसमें नियोजन, निर्देशन, नियुक्तियाँ, कार्य संपादन, मूल्यांकन आदि सभी चीज़ें आ जाती हैं, जो प्रबंध समिति के सहयोग के अभाव में संभव नहीं है। शिक्षकों के कक्षा शिक्षण को प्रभावी बनाने में शिक्षक संदर्शिकाओं के महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो शिक्षकों के लिए शिक्षक संदर्शिकाएँ मार्गदर्शन का कार्य करती हैं। इसमें प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण विधि के सरल प्रयोग, शिक्षण अधिगम को सुचारू रूप से बनाने के तरीके होते हैं। इसमें शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सरल तथा रुचिकर बनाने में सहायता मिलती है तथा शिक्षक को शिक्षण से पहले शिक्षक संदर्शिका का अध्ययन अवश्य करना चाहिए। समय सारणी बनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो समय तालिका के माध्यम से ही यह यह ज्ञात होता है कि स्कूल के काम करने के घंटे कब प्रारंभ होते हैं तथा कब मध्यावकाश होता है, एक शिक्षक के कितने पीरियड होते हैं, कौन शिक्षक क्या पढ़ाता है, इससे कार्य को नियमित तथा व्यवस्थित रूप दिया जाता है। समय तालिका बनाते समय ध्यान रखने योग्य बात यानी बातें क्या क्या हैं, तो समय तालिका में विषयों में कठिनाई स्तर को ध्यान में रखकर कालांश की व्यवस्था करनी चाहिए। समय तालिका के द्वारा कार्य का विभाजन किया जाता है, अतः कार्य के विभाजन में समरूपता इसे बनाते समय ही रखनी चाहिए। शिक्षकों की योग्यता तथा क्षमता को ध्यान में रखकर ही विषयों का कार्यभार समय तालिका में निश्चित करना चाहिए। छात्रों के व्यक्तित्व के बहुमुखी विकास में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का क्या महत्व है? छात्रों के व्यक्तित्व में बहुमुखी विकास में पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पाठ्य सहगामी क्रियाओं के महत्व को दर्शाते हुए माध्यमिक शिक्षा आयोग ने कहा है कि स्वच्छ, आनंदप्रद तथा सुव्यवस्थित का स्कूल भवन मिल जाने के पश्चात हम चाहेंगे कि स्कूल में विविध प्रकार की संबंध क्रियाओं का आयोजन हो जो विद्यार्थी विद्यार्थियों की विकास संबंधी आवश्यकताओं को पूरा कर सके। इसमें मनोरंजन कार्यों, क्रियाओं तथा योजनाओं की व्यवस्था करनी होगी जो बच्चों को प्रभावित करे और उनकी विभिन्न रुचियों को विकसित करे। विद्यालय को स्वच्छ रखने के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है? तो आवश्यक यानी रखना आवश्यक है। तो विद्यालय में जगह जगह पर कूड़ेदान कूड़ेदान रखना चाहिए, यानी रख देना चाहिए। छात्रों को यह निर्देश देना चाहिए कि वे कूड़े या बचे भोजन को कूड़ेदान में ही डालें। छात्रों के समय समय पर विद्यालय में स्वच्छता गोष्ठियाँ रखवानी करवानी चाहिए। विद्यालय खुलने से पूर्व विद्यालय के प्रत्येक कक्ष को स्वच्छ करवाकर सभी फर्नीचर साफ करवा देना चाहिए। जिस स्तर पर पेयजल की व्यवस्था हो उसके पास भी कूड़ा पात्र रखवा देना चाहिए जो प्रतिदिन साफ करवा देना चाहिए। शौचालय की स्वच्छता प्रतिदिन फिनाइल डालकर करवानी चाहिए।
विद्यालय संगठन के उद्देश्यों को लिखिए। तो विद्यालय संगठन का उद्देश्य बालकों को ऐसे अवसर प्रदान करना है जिससे उनकी समस्त जन्मजात शक्तियों का सामंजस्यपूर्ण विकास संभव हो सके। इसके अतिरिक्त उनकी मूल प्रवृत्तियों का उपयोग तथा शोधन एवं रुचियों का स्वस्थ प्रकाशन तथा परिष्करण हो सके। बालक के संपूर्ण व्यक्तित्व का संतुलित विकास करने की दृष्टि से विद्यालय संगठन का उद्देश्य उसके शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक तथा सामाजिक गुणों का विकास करते हुए उसे इस योग्य बनाना चाहिए कि भावी जीवन में अपने दायित्वों का निर्वाह सफलता एवं सच्चाई के साथ कर सके। विद्यालय प्रबंधन समिति की संरचना को स्पष्ट करते हुए इसके कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो विद्यालय प्रबंधन समिति में कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें से कुल ग्यारह अभिभावक सदस्य होते हैं और शेष चार सदस्यों में विद्यालय के प्रधानाध्यापक, प्रधानाध्यापिका, पदेन सचिव, लेखपाल, मिडवाइफ तथा प्रधान द्वारा नामित सदस्य होते हैं। इस समिति में पचास प्रतिशत महिलाएँ तथा एक एक सदस्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग तथा कमजोर वर्ग के बालक के माता पिता होते हैं। कार्य आरटीई 2009 के अधिकार कानून को लोगों को बताना, 6 से 14 वर्ष वर्ग के बच्चों के नामांकन एवं उपस्थिति सुनिश्चित कराना, सभी अध्यापक तथा छात्र विद्यालयों में समय पर आए एक सुनिश्चित करना, यह सुनिश्चित करना, उपस्थिति और सीखने की प्रगति के बारे में शिक्षक एवं छात्रों को बताना, विकलांग छात्र विकलांग बच्चों का नामांकन कराना, तीन साल के लिए विद्यालय विकास की योजना बनाना, ड्रॉप आउट बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना, विद्यालय में निर्माण संबंधी, रख रखाव संबंधी तथा यूनिफॉर्म वितरण का संपादन करना, ये हो जाता है। शाला स्वच्छता से क्या अभिप्राय है? विद्यालय स्वच्छता से आप छात्रों का सहयोग किस प्रकार करेंगे? शाला स्वच्छता से आशय विद्यालय परिसर की स्वच्छता से है। विद्यालय का वातावरण स्वच्छ होना चाहिए। शाला की स्वच्छता में छात्रों का सहयोग प्राप्त करने के लिए छात्रों को स्वच्छता के प्रति जागरूक बनाना चाहिए। छात्रों के साथ ही शिक्षकों को भी स्वच्छता के नियमों का पालन करना चाहिए। विद्यालय में समय समय पर स्वच्छता अभियान चलाना चाहिए। छात्रों की इससे भागीदारी सुनिश्चित करनी चाहिए। छात्रों को स्वच्छ परिवेश का महत्व बताना चाहिए। उन्हें समय समय पर माह में एक बार विद्यालय की सफाई तथा साज सज्जा साज सज्जा दिवस मनाकर भी प्रेरित किया जा सकता है। ठीक है ना। निरीक्षण और पर्यवेक्षण में क्या अंतर है? तो निरीक्षण और पर्यवेक्षण, इसमें अंतर देख लेते हैं। निरीक्षण का अर्थ सरलतापूर्वक तथा आलोचनात्मक दृष्टि से जांच करना है। पर्यवेक्षण शिक्षण प्रक्रिया की उन्नति हेतु साधनों को जुटाना है। निरीक्षण समालोचनात्मक दृष्टि से किया जाता है। पर्यवेक्षण का मुख्य कार्य संस्था को चलाने वाले शिक्षकों की दशा में उन्नति के उपायों पर ध्यान देना है, ये हो जाता है।
निरीक्षण का परिणाम बहुत अंशों में निरर्थक हो जाता है। पर्यवेक्षण का कार्य शिक्षण तथा उसके सुधार और मूल्यांकन भी इसकी परिधि में आते हैं। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है, संचयी अभिलेख की क्या उपयोगिता है? तो संचयी अभिलेख विद्यालय में छात्रों की प्रगति प्रदर्शित करने में महत्वपूर्ण होते हैं। संचयी अभिलेखों को व्यक्तिगत एक एक छात्र की प्रगति से संदर्भित भी तैयार किया जाता है, जिससे शनै शनै छात्र के निष्पादन का पता चल जाता है। विद्यालय प्रधानाचार्य के व्यक्तित्व का प्रतिबिंब है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो प्रधानाचार्य विद्यालय का नेता होता है, उसे छात्र और छात्र शिक्षक, छात्र शिक्षक निरीक्षक, शिक्षक अभिभावक आदि के संबंधों को संतुलित तथा निरीक्षित करना पड़ता है। इन सभी प्रकार के संबंधों पर उसके व्यक्तित्व की अमिट छाप पड़ती है। प्रधानाध्यापक के शिक्षा संबंधी ज्ञान के ऊपर ही संपूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम की उन्नति तथा सफलता निर्भर है। यदि उसे शिक्षा संबंधी सिद्धांतों का व्यवहारिक ज्ञान नहीं है तो वह शिक्षण के क्षेत्र में नेतृत्व नहीं कर सकता है। इसलिए यह कहा जाता है कि विद्यालय प्रधानाचार्य के व्यक्तित्व का प्रतिबिंब होता है। शिक्षण कार्य में शैक्षिक गतिविधियों से क्या अभिप्राय है, सोदाहरण स्पष्ट कीजिए। तो शिक्षण कार्य में शैक्षिक गतिविधियों से आशय है छात्रों से ऐसे कार्य कराना जिसे कार्य की अपेक्षा खेल में के गुण अधिक हों, जिसमें मनोरंजनात्मक क्रियाएँ, वाद विवाद, भाषण प्रतियोगिता, नाटक, अभिनय, गीत प्रतियोगिता, शैक्षिक भ्रमण, सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि आते हैं। इस प्रकार की शैक्षिक गतिविधियों से जहां एक ओर छात्रों की मूल प्रवृत्तियों का शोधन होता है, वहीं दूसरी ओर छात्रों का सर्वांगीण विकास भी होता है। छात्रों के लिए पुस्तकालय का क्या महत्व है? प्रारंभिक विद्यालयों के पुस्तकालय में किस प्रकार की पुस्तकें रखना उपयोगी होंगी, यानी उपयोगी होता है, यानी होगा, है ना। छात्रों के लिए पुस्तकालय का महत्व। पुस्तकालय में विभिन्न प्रकार की पत्र पत्रिकाएं होती हैं जिन्हें छात्रों को पढ़ने का अवसर प्राप्त होता है। निर्धन छात्र पुस्तकालय से पुस्तकें उधार लेकर भी अपने ज्ञान में वृद्धि कर सकते हैं। पुस्तकालय से छात्रों को विविध प्रकार की पुस्तकें उपलब्ध हो जाती हैं, जिससे उन्हें पढ़ने में के प्रति रुचि जागृत होती है। विद्यालय उन्नयन में समुदाय का सहयोग प्राप्त करने हेतु एक शिक्षक के रूप में आप क्या प्रयास करेंगे? तो शिक्षक अभिभावक शिक्षक संघ की स्थापना कर सकता है। शिक्षक माह के एक दिन अभिभावक शिक्षक मीटिंग रख सकता है। शिक्षक विभिन्न राष्ट्रीय दिवसों पर अभिभावकों को उनके बच्चों के निष्पादन को देखने के लिए आमंत्रित कर सकता है। शिक्षक विद्यालय स्थापना दिवस पर अभिभावकों को विद्यालय की प्रबंध कमेटी की अनुमति से आमंत्रित कर सकता है। शिक्षक फोन, चार्ट, डायरी आदि के द्वारा अभिभावक से वार्तालाप बनाए रख सकता है। पाठ्य सहगामी क्रिया क्रियाकलापों का वर्णन कीजिए।
तो यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है 2018, 2019, 2021। तो यहाँ पे देख लेते हैं पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप, शैक्षिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम, शिक्षा से संबंधित क्रियाकलाप शैक्षिक क्रियाकलाप कहे जाते हैं। इसके अंतर्गत वाद विवाद, कविता पाठ, भाषण, निबंध लेखन, कहानी लेखन, अंताक्षरी, समूह गान, लोकगीत, नाटक, देशगान, नृत्य आदि क्रियाएं आती हैं। यह क्रियाकलाप बच्चों में छिपी प्रतिभा को उभारने और उनका आत्मविश्वास विकसित करने के लिए विभिन्न अवसर प्रदान करते हैं। संस्कृति एवं परंपरा पर आधारित क्रियाकलाप सांस्कृतिक क्रियाकलाप होते हैं। उदाहरण धार्मिक, सामाजिक और राष्ट्रीय त्यौहार मनाना, लोक नृत्य, संगीत, नाटक, नृत्य, चित्रकला, पिकनिक एवं भ्रमण आदि। इसके माध्यम से विद्यार्थी मिलजुल कर कार्य करना सीखते हैं। धार्मिक त्योहारों अथवा जन्मदिन मनाने से छात्र अपनी संस्कृति के साथ साथ मनोरंजन की भी प्राप्ति करते हैं। इसके माध्यम से वे अपनी समृद्धि सांस्कृतिक विरासत को जान पाते हैं। राष्ट्रीय पर्व। राष्ट्रीय पर्व यहाँ पे हो जाते हैं। प्रत्येक विद्यालय में स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त तथा गणतंत्र दिवस 26 जनवरी और गांधी जयंती 2 अक्टूबर अनिवार्य रूप से मनाए जाते हैं। इनमें समस्त अध्यापकों एवं छात्रों की उपस्थिति अनिवार्य होती है। इसी तरह बाल दिवस 14 नवंबर, सुभाष चंद्र बोस जयंती 23 जनवरी, शिक्षक दिवस 5 सितंबर के अवसर पर इन महान पुरुषों के योगदान की जानकारी बच्चों को प्राप्त होती है। इन पर्वों एवं जयंतियों को विद्यालय को गौरवशाली ढंग से मनाना चाहिए। इन अवसरों पर भाषण, वाद विवाद, नाटक तथा प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाना चाहिए। प्रोजेक्ट कार्य तो प्रत्येक बच्चों में चिंतन, तर्क, कल्पना तथा सृजनात्मक शक्ति के विकास हेतु विभिन्न विषयों से संबंधित प्रोजेक्ट कार्य विद्यालयों में कराना जाना अपेक्षित है। उदाहरण, महापुरुषों के चित्रों का संकलन, ऐतिहासिक महत्व की इमारतों, स्मारकों आदि के चित्र का संकलन, भारत के राज्यों एवं राजधानियों की सूची बनवाना बनवाना आदि। शैक्षिक भ्रमण पुस्तकों के द्वारा बच्चे सैद्धांतिक ज्ञान अर्जित करते हैं, लेकिन जब तक बच्चे ज, बच्चे जब किसी वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं तो उसके संबंध में उन्हें वास्तविक ज्ञान प्राप्त हो जाता है। यह ज्ञान स्थायी होता है। ऐतिहासिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थलों का भ्रमण तथा औद्योगिक संस्थाओं का अवलोकन कराना बच्चों के लिए बहुत लाभदायक है। शैक्षिक भ्रमण द्वारा उन्हें सांस्कृतिक विरासत की जानकारी प्राप्त होती है। वृक्षारोपण बच्चों में पर्यावरणीय स्वच्छता एवं सुंदरता के प्रति चेतना और अभिवृद्धि विकसित करना आवश्यक है आवश्यक है। अतः विद्यालयों में बच्चों से वृक्षारोपण कराना आवश्यक हो जाता है। उन्हें अपने घरों में भी फल फूल के पेड़ पौधे लगाने के लिए उत्साहित करना चाहिए। प्राथमिक स्तर पर अनुभूति समस्याओं पर क्रियात्मक शोध कराना यहाँ पे हो जाता है, ये तो आपका नहीं, ये 2018 का देख रहे हैं हम लोग। तो डाइट की संरचना तथा कार्यों को बताएं या जनपद को अकादमिक मार्गदर्शन प्राप्त करने में डाइट की क्या भूमिका है, या जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान के प्रमुख कार्य बताएं, या यहाँ पे क्वेश्चन है जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना के उद्देश्य व प्रमुख कार्य बताएं। तो आपका देख लेते हैं यहाँ पे आंसर इसका, डाइट की संरचना। डाइट की स्थापना सन उन्नीस सौ सत्तासी में की गई। इसकी स्थापना राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के तहत की गई। देखिए ये आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये इतने पॉइंट्स हो जाते हैं कि किस स्थापना कब हुई और इसकी स्थापना किस शिक्षा नीति के तहत हुई। आपका बहुविकल्पी टाइप क्वेश्चंस या अति लघुत्तरीय टाइप में भी आ सकता है और लघुत्तरीय में तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है ही है। डाइट की संरचना, डाइट के कार्यों को सुचारू रूप से संचालन के लिए सात विभागों को सम्मिलित किया जाता है। सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण विभाग, कार्यानुभव विभाग, जिला संसाधन इकाई, सेवारत शिक्षण प्रशिक्षण पाठ्यक्रम सामग्री विकास तथा मूल्यांकन विभाग, शैक्षिक तकनीकी विभाग, नियोजन एवं प्रबंधन विभाग। डाइट के कार्य सेवा रत प्रशिक्षण, प्रशिक्षण, विशिष्ट प्रशिक्षण, ब्लॉक स्तर पर प्रशिक्षण, उर्दू प्रशिक्षण, ब्लॉक स्तर पर डाइट मेंटर का चयन, क्रियात्मक शोध पर बल देना, मूल्यांकन पर पत्र निर्माण, बाल केंद्रित शिक्षा पर बल, कार्यशालाओं तथा गोष्ठियों का आयोजन। क्वेश्चन है राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद N S C E R T का गठन तथा उद्देश्य बताएं। इसके अंतर्गत चलने वाली सहयोगी संस्थाओं का नाम तथा कार्य बताएं। तो यहाँ पे देख लेते हैं सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में राज्य, यहाँ पे राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की बात हो रही है, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में गठन किया गया राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ में स्थित है। उद्देश्य, राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के गठन का प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार है: शैक्षिक गुणवत्ता में संवर्धन हेतु क्रियात्मक शोध कराना तथा क्रियात्मक शोध को प्रोत्साहित करना, सेवा पूर्व शिक्षकों के प्रशिक्षण की व्यवस्था करना, सेवारत शिक्षकों के प्रशिक्षण की व्यवस्था करना, नवीन शिक्षण विधियों के प्रयोग पर जोर देना, शैक्षिक नवाचारों को प्रेरित करना, पाठ्यक्रम, पाठ्य पुस्तकों एवं शैक्षिक संदर्शिकाओं का विकास करना। S C E R T के अंतर्गत चलने वाली प्रमुख सहयोगी संस्थाएं हो जाती हैं। S C E R T के अंतर्गत चलने वाली प्रमुख सहयोगी संस्थाएं इस प्रकार है: राज्य शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद। राज्य शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद का गठन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ। कार्य, राज्य शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद का प्रमुख कार्य इस प्रकार है: क्रियात्मक शोध पर जोर देना, btc विशिष्ट तथा शिक्षा मित्र पाठ्यक्रम का विकास करना, जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान के शैक्षिक गुणवत्ता में वृद्धि हेतु निर्देशन प्रदान करना, प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के पाठ्यक्रमों का विकास करना।
राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद। राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद का प्रमुख कार्य इस प्रकार है। गणित तथा विज्ञान के शिक्षकों को प्रशिक्षण दिलाना, विज्ञान प्रदर्शनी की व्यवस्था करना, विज्ञान की पाठ्य पुस्तकों का विकास करना, विज्ञान में शोध कार्य पर बल देना, ये हो जाते हैं। उसके बाद आपका क्वेश्चन है, विद्यालय अभिभावक और समुदाय के बीच एक अंतर संबंध को स्पष्ट कीजिए। तो मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा अपने स्तर से, क्योंकि एक बार इसको हम पढ़ा चुके हैं आपको, तो इसको देख लीजिएगा। फिर उसके बाद समय सारणी एक ऐसा चार्ट है जो विद्यालय में किए जाने वाले कार्यकलापों को दर्शाता है, सहमति के आधार पर व्याख्या कीजिए। ये भी देखिए 2016 में आया हुआ है, फिर 2019 में आया हुआ है, तो इसे भी आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है ये विद्यालय प्रबंधन में प्रधानाध्यापक, शिक्षक और बच्चों की भूमिका, तो ये भी 2018 में भी आया हुआ है, तो इसलिए आप लोग ये वाला ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं, तो जो रिपीटेड है वो नहीं देखेंगे, आप लोग उसको अपने तरीके से देख लीजिएगा। शिक्षा की गुणवत्ता में वृद्धि के लिए प्रशासनिक ढांचा तथा अकादमिक तंत्र की रूपरेखा बताएं। तो इसमें देखिए प्रशासनिक ढांचा, सचिवालय बेसिक शिक्षा, राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ, निदेशालय बेसिक शिक्षा, निदेशालय साक्षरता एवं वैकल्पिक शिक्षा, बेसिक शिक्षा परिषद, संयुक्त शिक्षा निदेशा निदेशक मंडल, सहायक शिक्षा निदेशक मंडल, बेसिक शिक्षा अधिकारी, सहायक बेसिक शिक्षा अधिकारी, अकादमिक तंत्र राज्य स्तर पर। तो S C E R T Lucknow, फिर इसके बाद है राज्य शिक्षा संस्थान डायट और राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान, आंग्ल भाषा शिक्षण संस्थान, राज्य हिंदी संस्थान, मनोविज्ञान शाला डायट सीमेर इलाहाबाद, जिला परियोजना कार्यालय B R C N P R C विद्यालय, ये इस तरह से आपका हो जाता है। उसके बाद है प्रमुख विद्यालय अभिलेखों का वर्णन कीजिए, तो इसमें लॉग बुक, छात्र उपस्थिति रजिस्टर ये हो जाते हैं, तो इसमें लॉग बुक को देख लेते हैं। लॉग बुक विद्यालय की डायरी है, इसमें विद्यालय की विशेष घटनाओं, योजनाओं, नवीन पाठ्यपुस्तकों, विद्यालय कार्य के घंटे, आने वाली तथा जाने वाली सूचनाओं का विवरण, निरीक्षण अधिकारियों अथवा अन्य व्यक्ति द्वारा विद्यालय का निरीक्षण, विद्यालय क्रियाओं को प्रभावित करने वाले विशेष कारणों आदि का विवरण दिया जाता है। छात्र उपस्थिति रजिस्टर, तो विद्यालय की प्रत्येक कक्षा का एक छात्र रजिस्टर होता है जिसमें उस कक्षा के छात्र छात्राओं के नाम लिखे होते हैं। यह रजिस्टर कक्षा अध्यापक के संरक्षण में रहता है और विद्यालय के प्रारंभ होने पर उसमें छात्रों की उपस्थिति दर्ज की जाती है। इसके लिए प्रार्थना के पश्चात करीब 10 मिनट का समय रखा जाता है। कक्षा अध्यापक प्रतिदिन अपनी कक्षा की उपस्थिति लेता है। उसके बाद आपका हो जाता है निरीक्षण और पर्यवेक्षण में अंतर। तो निरीक्षण का अर्थ सरलतापूर्वक तथा आलोचनात्मक दृष्टि से जांच करना और पर्यवेक्षण शिक्षण प्रक्रिया की उन्नति हेतु साधनों को जुटाना है। देखिए निरीक्षण क्या है कि सरलतापूर्वक जांच करना है ना, आलोचनात्मक दृष्टि से जांच करना और पर्यवेक्षण में क्या है कि उन्नति के लिए साधनों को क्या करना है, जुटाना होता है। और निरीक्षण समालोचनात्मक दृष्टि किससे किया जाता है और पर्यवेक्षण का मुख्य कार्य संस्था को चलाने वाले शिक्षकों की दशा में उन्नति के उपायों पर ध्यान देना होता है। निरीक्षण का परिणाम बहुत अंशों तक निरर्थक हो जाता है, लेकिन पर्यवेक्षण का कार्य शिक्षण तथा उसके सुधार के मूल्यांकन भी इसकी परिधि में आते हैं। उसके बाद आपका हो जाता है लर्निंग कॉर्नर क्या है, तो लर्निंग कॉर्नर विद्यालय का वो कोना होता है जिसमें शिक्षक से संबंधित शिक्षण अधिगम सामग्री का संग्रह होता है। लर्निंग कॉर्नर में उपस्थित वस्तुओं को बच्चे स्पर्श करके, देखकर एवं पढ़कर ज्ञान अर्जित करते हैं। शिक्षकों की कमी वाले विद्यालयों में यह महत्वपूर्ण है। इसके द्वारा बच्चों के ज्ञान में वृद्धि होती है, बच्चों में अवलोकन का गुण विकसित होता है, बच्चों में निष्कर्षण निकालने का गुण आ जाता है। कुशल शिक्षक के गुणों का वर्णन कीजिए तो आपका हो जाता है कार्य के प्रति समर्पण, छात्रों के साथ पक्षपात नहीं करना, छात्रों को पढ़ाने के साथ प्रेरित करना, छात्रों को स्वावलंबी होने की शिक्षा देना, विद्यार्थियों की गलती को क्षमा करने की भावना रखना तथा उसकी हर कमजोरी को दूर करने का प्रयास करना। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश प्रयागराज के कार्यों को बताएं। तो मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश इलाहाबाद, मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश प्रयागराज की स्थापना आचार्य नरेंद्र देव समिति की संस्तुति के आधार पर लीडर रोड इलाहाबाद में सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में की गई थी, ठीक है ना। वर्तमान में यह राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ की ब्यूरो ऑफ साइकोलॉजी नामक इकाई के रूप में एक विशिष्ट संस्था है। मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश संस्था का अध्यक्ष पदेन निदेशक कहलाता है। इसमें वरिष्ठ मनोवैज्ञानिक एवं मनोविज्ञान के भी पद सृजित किए गए हैं। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य प्राथमिक एवं माध्यमिक स्तर के शिक्षकों को शिक्षण, निर्देशन एवं परामर्श प्रदान करने हेतु मनोवैज्ञानिक रूप से सक्षम बनाने हेतु प्रशिक्षण देना तथा छात्रों को व्यावसायिक व व्यक्तिगत व्यक्तिगत निर्देशन प्रदान करना है। मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश के प्रमुख कार्य, तो इसके कार्य हो जाते हैं निर्देशन, प्रशिक्षण, सेवाकालीन प्रशिक्षण, चयन कार्य, राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन, शोध कार्य योजना, प्रकाशन कार्य, अनुवर्ती कार्य, मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र, मनोविज्ञान मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश इलाहाबाद की अपनी सेवाओं के विस्तार करने, उनको सर्वसुलभ बनाने हेतु मंडल स्तर पर मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र की स्थापना की है। इसके प्रमुख कार्य निम्नलिखित है। यह मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश इलाहाबाद द्वारा किए जा रहे कार्यों की मंडलीय स्तर पर सेवा प्रदान करता है, छात्रों को व्यवसाय चुनने में परामर्श देता है, विशेष आवश्यकता वाले छात्रों को परामर्श देता है, छात्रों को मनोविज्ञान यानी छात्रों की मनोवैज्ञानिक समस्याओं के निवारण हेतु तो परामर्श देता है। जिला चिकित्सालय संपूर्ण प्रदेश में जिला चिकित्सालयों में मुख्य चिकित्सा अधिकारी के नेतृत्व में विशेषज्ञ डॉक्टरों की समिति होती है, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों, विकलांगों के लिए विकलांगता आदि का परीक्षण करके सेवाओं में आरक्षण का लाभ प्रदान कराती है। या विशेषज्ञ डॉक्टरों की समिति विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के लिए समुचित उपकरण जैसे जैसे चश्मा आदि प्रदान करने की संतुष्टि करती है उन्हें तथा अन्य जनों को भी व्यावसायिक परामर्श देती है। कक्षा में अनुशासनहीनता के निवारण हेतु आप अपना विचार दीजिए। तो इसमें विद्यालय तथा वर्गों में सीमित छात्र संख्या, छात्र अध्यापक संपर्क और आपका हो जाता है शिक्षा प्रणाली में सुधार तथा उसके देश में सफलता, अध्यापक एवं अध्यापन का स्तरोन्नयन, व्यवसायिक शिक्षा की व्यवस्था, किशोर अवस्था के अतिरिक्त शक्ति का सदुपयोग, उत्तरदायित्व की भावना का विकास, विद्यालय में राजनीतिक दलों का प्रवेश निषेध, स्वस्थ वातावरण, परीक्षा प्रणाली में सुधार, ये सब हो जाते हैं। ग्राम शिक्षा समिति के कौन कौन से सदस्य होते हैं तथा उनके कार्यों को स्पष्ट कीजिए। तो ग्राम शिक्षा समिति विद्यालय प्रबंधन समिति के कुल पंद्रह सदस्यों में से ग्यारह अभिभावक और बाकी चार नामित सदस्य होते हैं। पंचायत क्षेत्र में बेसिक स्कूलों की स्थापना, उनका प्रशासन, नियंत्रण और प्रबंधन करना। पंचायत क्षेत्र में बेसिक शिक्षा और पूर्ण शिक्षा की अभिवृद्धि और विकास करना, ऐसे बेसिक स्कूलों के विकास, प्रसार और सुधार के लिए योजनाएँ तैयार करना, बेसिक स्कूल उनके भवनों और उपस्करों में सुधार के लिए जिला पंचायत को सुझाव देना, बेसिक शिक्षा से संबंधित ऐसे अन्य कृत्यों को करना जिन्हें राज्य सरकार द्वारा उन्हें उसे सौंपा जाए। उसके बाद पर्यवेक्षण का उद्देश्य बताएँ तो नवीन शिक्षकों को विद्यालय वातावरण और परंपरा आदि का ज्ञान देकर विद्यालयों के साथ सामंजस्य में उनकी सहायता करना। यानी पर्यवेक्षण का क्या मतलब होता है कि जो नवीन शिक्षक होते हैं, नवीन शिक्षकों को विद्यालय वातावरण और परंपरा आदि का ज्ञान देना है ना, और विद्यालय के साथ सामंजस्य में उनकी सहायता करना। समय सारणी बनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो क्या अट्ठारह में ये आया हुआ क्वेश्चन है, अट्ठारह सेकेंड में, फिर बीस में, तो आप लोग इसको अपने तरीके से देख लीजिएगा। उसके बाद ये भी आपका अट्ठारह में आया हुआ है। शैक्षिक गतिविधियों से आप क्या, आपका क्या अभिप्राय है, सोदाहरण स्पष्ट कीजिए। तो शिक्षा काल में शैक्षिक गतिविधियों से आशय छात्रों के ऐसे कार्य कराना जिसमें कार्य की अपेक्षा खेल के गुण अधिक हो, इसमें मनोरंजनात्मक क्रियाएं, वाद विवाद, भाषण प्रतियोगिता, नाटक, अभिनय, गीत प्रतियोगिता, शैक्षिक भ्रमण, सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि आते हैं। इस प्रकार के शैक्षिक गतिविधियों से जहां एक ओर छात्रों की मूल प्रवृत्तियों का शोधन होता है, वहीं दूसरी ओर छात्रों का सर्वांगीण विकास भी होता है। अब ये आपका देख लीजिए, यहाँ पे अध्यापक डायरी से आप क्या समझते हैं, वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आपका हो जाता है कि यह एक प्रकार का विद्यालय अभिलेख है। शिक्षक की दैनंदिनी उसके लिए एक मानचित्र के समान है या उसके कार्यों की रूपरेखा प्रदर्शित करती है। इसे वार्षिक एवं दैनिक क्रियाओं का विवरण रहता है। इसमें पाठ्य पुस्तक, उसका उद्देश्य, शिक्षण विधियाँ, गृह कार्य आदि का विवरण किया जाता है। अब यहाँ पे आपका देखिए जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान के प्रमुख कार्य। तो डाइट की स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में की गई। इसकी स्थापना राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत की गई। डाइट की स्थापना जनपद स्तर पर की गई। ये भी देखिए आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। फिर उसके बाद ये आपका हो जाता है आरटीई 2015 पर टिप्पणी लिखें। तो आरटीई यानी सूचना का अधिकार अधिनियम, ये कानून हमारे देश में 2005 में लागू हुआ। इसका उपयोग करके हम सरकार से तथा किसी भी विभाग से सूचना मांग सकते हैं। सूचना मांगने के लिए हमें दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर भेजना पड़ता है, परंतु बीपीएल धा, कार्ड धारक होने पर सूचना निःशुल्क देय है, परंतु इसके लिए हमें बीपीएल कार्ड का डिटेल देना होता है। सामान्य नियम आरटीआई में हम कोई भी सूचना सरकार अथवा सरकार के किसी भी विभाग से मांग सकते हैं। आरटीआई से हम किसी भी दस्तावेज की जांच करा सकते हैं। आरटीआई में हम किसी भी दस्तावेज की प्रमाणिक कॉपी ले सकते हैं। आरटीआई की धारा छः ब्रैकेट में एक आवेदन लिखने की धारा है, यानी हम्म, और आरटीआई की धारा छः ब्रैकेट में तीन के तहत यदि आपका आवेदन गलत विभाग में चला गया हो तो वह विभाग उसको छः बटा तीन धारा के इसमें छः ब्रैकेट में तीन धारा के अंतर्गत सही विभाग में पाँच दिन के अंदर भेज देगा। तो इस तरह से ये आपका हो जाता है। और धारा सात ब्रैकेट में पाँच के तहत बीपी धा, कार्ड धारक को आरटीआई शुल्क नहीं देना होता है। तो इस तरह से आपका हो जाता है। शिक्षकों के लिए विद्यालय के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं लिखिए। तो विद्यालय के प्रति शिक्षक के मुख्य कार्य हैं वह छात्रों को सही प्रकार से शिक्षा दे, अपने विषय को रुचिकर बनाकर पढ़ाएं और अपने विषय का अध्ययन करके और नई खोज करें, शिक्षा संबंधी सहायक वस्तुएं एकत्रित करना तथा छात्रों को सीखने के लिए प्रेरित करना। उसके बाद यहाँ पे 2021 के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। विद्यालय में शैक्षिक प्रबंधन के अंतर्गत कक्षा कक्ष प्रबंधन व पुस्तकालय प्रबंधन को समझाएं। तो शिक्षा कक्ष प्रबंधन का अर्थ होता है कक्षा कक्ष से संबंधित उपकरण और उनकी भौतिक व्यवस्था से होती है। कक्षा कक्ष प्रबंधन कौशल शिक्षक के ऐसे व्यवहार हैं जिसके तहत शिक्षक अधिगम के लिए उचित वातावरण बनाए रखता है, जिससे बच्चों का ध्यान बना रहता है। उसके बाद आपका हो जाता है इसमें पुस्तकालय प्रबंधन। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है आपका, विद्यालय में शैक्षिक प्रबंधन के अच्छा कक्ष व पुस्तकालय प्रबंधन को समझाएं। तो पुस्तकालय प्रबंधन आपका हो जाता है पाठ्य पुस्तकों का प्रबंधन, प्राथमिक स्तर की नवीन पुस्तकों का प्रारूप यानी स्वरूप और इसमें उच्च प्राथमिक स्तर की नवीन पाठ्य पुस्तकों का स्वरूप। इस तरह से आप हेडिंग देख लीजिए और इसके अंतर्गत आप लोग अच्छे से लिख सकते हैं। उसके बाद है शिक्षक संदर्शिका से आप क्या समझते हैं, इसके प्रबंध पर प्रकाश डालें। तो कक्षा में अध्यापकों को दक्ष बनाने व आत्मविश्वासपूर्ण कक्षा शिक्षक करने हेतु तो राज्य परियोजना कार्यालय उत्तर प्रदेश ने सभी के लिए शिक्षा परियोजना परिषद लखनऊ द्वारा कक्षा एक से कक्षा आठ तक कक्षावार विषयवार शिक्षक संदर्शिकाओं का प्रकाशन किया, जो सभी विद्यालयों में उपलब्ध है। शिक्षकों को प्रशिक्षण संस्थान द्वारा प्रशिक्षण देकर संदर्शिकाओं के प्रयोग की विधि बनाई जाती है।
इसमें पढ़ाने के लिए प्रबंधन का स्पष्ट विवरण दिया जाता है। शिक्षक संदर्शिका का प्रबंधन। शिक्षक अधिगम प्रक्रिया में प्रभावशाली तथा रुचिकर बनाने के लिए शिक्षक संदर्शिका का प्रबंधन अग्र प्रकार से करना चाहिए। शैक्षिक स्तर को उच्च स्तरीय बनाने के लिए शिक्षक संदर्शिकाओं का उपयोग सभी शिक्षकों को अनिवार्य रूप से करना चाहिए और सत्र के प्रारंभ होने पर शिक्षकों को यह संदर्शिकाएं वितरित कर देनी चाहिए। इस संदर्शिका के प्रतिवर्ष नवीन गतिविधियों एवं शिक्षण गतिविधियों को सम्मिलित किया जाना चाहिए। शिक्षक संदर्शिका निःशुल्क वितरण की जानी चाहिए। इसका प्रबंधन भारतीय विद्यालयों की स्थिति को ध्यान में रखकर करना चाहिए। संदर्शिकाओं का निर्माण करते समय विशेषज्ञों का सहयोग आवश्यक करना चाहिए। कक्षा शिक्षण से पूर्व शिक्षकों को शिक्षण संदर्शिकाओं का प्रयोग करना चाहिए, जिससे शिक्षण हेतु पाठ्य की तैयारी हो जाए। शिक्षक के समय शिक्षकों को शिक्षक संदर्शिकाओं का प्रयोग कक्षा में नहीं करना चाहिए, बल्कि शिक्षण से पूर्व इसकी तैयारी करनी चाहिए। उसके बाद है राष्ट्रीय शैक्षिक योजना का प्रशासन संस्थान का संक्षिप्त परिचय परिचय दीजिए एवं इसके प्रमुख उद्देश्य बताएं। तो यहाँ पे हो जाता है राष्ट्रीय शैक्षिक योजना प्रशासन संस्थान एन आई ई पी ए शैक्षिक योजना एवं प्रशासन के क्षेत्र में राष्ट्रीय शीर्षस्थ संस्था के रूप में भारत सरकार द्वारा गठित एक स्वायत्तशासी निकाय है। आरंभ में संस्थान की स्थापना सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में एशिया तथा प्रशांत क्षेत्र के शैक्षिक योजनाकारों, प्रशासकों और पर्यवेक्षकों के प्रशिक्षण के लिए एशिया क्षेत्र में यूनेस्को केंद्र के रूप में दस वर्षीय संविदा के अंतर्गत किया गया था, जिसे उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में एशियाई शैक्षिक योजना एवं प्रशासन संस्थान बना दिया गया। उस समय इसका नाम Asia Institute of Education Planning and Administration था। इस संविदा की समाप्ति के पश्चात शिक्षा आयोग की सिफारिश पर इस संस्था को अपने हाथों में ले लिया तथा इसका नाम National Staff College for Educational Planning and Administration रखा गया। मई उन्नीस सौ उन्नासी ईस्वी में भारत सरकार ने इसका नाम राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन संस्था एन आई ई पी ए कर दिया। राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासक कॉलेज की बढ़ती भूमिका तथा कार्यकलापों, विशेषकर क्षमता विषय विकास, शोध तथा सरकारों को दी जा रही हैं व्यावसायिक समर्थनकारी सेवाओं को ध्यान में रखते हुए उन्नीस सौ उन्नासी ईस्वी में पुनः इसका नाम बदलकर राष्ट्रीय शैक्षिक योजना प्रशासन विश्वविद्यालय National University of Educational Planning and Administration N U E P A कर दिया गया। वर्तमान में इस संस्था को विश्वविद्यालय स्तर पर प्रदान किया गया। यह नई दिल्ली में स्थित है। न्यूपा के कार्य। न्यूपा भारत यानी न्यूपा भारत के शैक्षिक कार्यकर्ताओं के लिए प्रत्येक वर्ष विभिन्न प्रशिक्षण कार्यक्रमों का संचालन करता है तथा शैक्षिक नीतियों पर विचार विमर्श करने के लिए विभिन्न संगोष्ठियों, कार्यशालाओं का भी आयोजन करती है। इसके द्वारा उन शैक्षिक प्रबंधन की आधुनिक तकनीकी से परिचित कराया जाता है। बहुस्तरीय नियोजन, मानव संसाधन विकास, नेतृत्व के सार्वभौमिकरण, प्रौढ़ निरक्षरता की समाप्ति, स्त्री शिक्षा का विकास, उपलब्ध संसाधनों के आदर्श उपयोग आदि की समस्याओं के भी, के लिए भी यह कई प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करता है।
बेसिक शिक्षा अधिकारी के प्रमुख दायित्व बताएँ। जिला बेस, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी का मुख्य कार्य समय समय पर जिले के विद्यालयों का निरीक्षण करना एवं उसके विकास हेतु सुझाव प्रदान करना है। और आपका हो जाता है विद्यालय के भौतिक संसाधनों की उपलब्धता की पर्याप्तता का आंकलन करना भी इसका कार्य है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा जिले के किसी भी विद्यालय में रिक्त पदों का ब्यौरा दिया जाता है एवं रिक्तियों के लिए विज्ञापन दिए जाते हैं। जिले में शिक्षा की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा अपने अधीनस्थों के कार्यों की जाँच की जाती है। विद्यालयों के हिसाब किताबों की समुचित देखभाल करना, राजकीय प्राइमरी, जूनियर एवं नॉर्मल स्कूल एवं मॉडल स्कूलों के वार्षिक प्रबंधन का प्रस्ताव प्रस्तुत करना तथा निदेशालय के आदेश के पश्चात स्थानीय प्रबंधन एवं प्रबंधन स्वयं करना। इस तरह से आपका हो जाता है। ब्लॉक संसाधन केंद्र बीआरसी की संरचना एवं कार्यों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो आपका हो जाता है शैक्षिक नवाचार, विद्यालय भ्रमण के समय आदर्श पाठ का प्रदर्शन, सीखी हुई बातों विधाओं का अनुश्रवण, विद्यालय की शैक्षिक कठिनाइयों के निवारण के उपाय खोजना, आवश्यकता अनुसार प्रशिक्षण श्रृंखलाओं का आयोजन करना, मूल्यांकन करना, विश्लेषण करना तथा प्राप्त निष्कर्षों का उपयोग करना, शैक्षिक गतिविधियों, गोष्ठियों, कार्यशालाओं, प्रतियोगिताओं का आयोजन करना, वार्षिक शैक्षिक कैलेंडर बनाना, शिक्षण अधिगम सामग्री टीएलएम का निर्माण व प्रयोग प्रदर्शन करना। ये हो जाता है आपका बच्चों हेतु विषय आधारित क्विज, वाद विवाद, अंताक्षरी, सुलेख, वर्तनी, चित्रकला, शिल्प प्रदर्शनी आदि कार्यक्रम विद्यालय ब्लॉक स्तर पर आयोजित करना और शिक्षकों के आदर्श पाठ प्रस्तुतिकरण, टीएलएम प्रयोग, विद्यालय सुंदरीकरण व अभिलेख अभिलेखों के रख रखाव की प्रतियोगिता कराकर उसमें जागरूकता उत्पन्न करना, बैठकों हेतु एजेंडा बिंदु तैयार करना तथा अध्यापकों को दक्ष कर, दक्ष करना, शासन द्वारा शिक्षा की गुणवत्ता हेतु किए जा रहे कार्यक्रमों का संचालन करना, जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्था द्वारा आयोजित प्रशिक्षण में प्रतिभाग करना, राज्य परियोजना व जिला परियोजना द्वारा आवंटित कार्यक्रमों का संचालन करना। जन सहभागी आधारित कार्यक्रम तो ग्राम शिक्षा योजना बनाना, बच्चों के विद्यालय में नामांकन हेतु विशेष कार्यक्रमों का आयोजन जैसे स्कूल चलो अभियान आदि। विद्यालयों की समस्याओं के समाधान हेतु स्थानीय जन समुदाय से सहयोग प्राप्त करने की पहल करना, ग्राम शिक्षा समिति तथा ब्लॉक ग्राम ब्लॉक अकादमिक समूह का प्रशिक्षण तथा जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन, समुदाय विद्यालय विभाग के समन्वय स्थापित करना, उपयोग संस्थाओं का समन्वय तो स्वास्थ्य विभाग से संपर्क स्थापित करना, बाल विकास विभाग से संपर्क करना, पंचायत राज ग्राम विकास विभाग से तालमेल, स्वैच्छिक संगठनों से संपर्क करना। उसके बाद है शैक्षिक प्रशासन के निर्णयवादी सिद्धांत एवं भूमिका संघर्ष सिद्धांत का वर्णन कीजिए। तो निर्णय का सिद्धांत शैक्षिक प्रशासन को समस्त प्रशासकीय अधिकारों अधिकारों, नियमों व सिद्धांतों का समुचित ज्ञान होना चाहिए ताकि वह सही प्रकार से निर्णय ले सके। और संघर्ष सिद्धांत शैक्षिक प्रशासन व समस्त कर्मचारियों का तथा शिक्षकों को प्रयास समन्वय हेतु हर संभव प्रयास करना चाहिए जिससे संस्था के संपूर्ण विकास में भी योगदान करे। उसके बाद आपका ये क्वेश्चन हो जाता है, देखिए विद्यालय प्रबंधन में प्रधानाध्यापक शिक्षक बच्चों की भूमिका तो 2018 में भी आया हुआ, 2019 में भी आया हुआ, ये हम लोग देख चुके हैं, तो इसलिए रिपीट हुआ है क्वेश्चन, यानी रिपीट का मतलब यही है कि आया हुआ है कई बार, तो आप लोग इसको अपने तरीके से देख लीजिएगा। फिर इसके बाद ये भी आपका पाठ्य सहायिका में क्रियाओं का वर्णन 2018 में भी आया हुआ है, ये भी देख चुके हैं 2019 में भी। तो इस तरह से जो एक बार पढ़ चुके हैं उनको नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना। और उसके बाद ये 2000 ग्राम शिक्षा समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं, तो ये भी आपका हो चुका है, ये भी रिपीटेड है। उसके बाद राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के प्रमुख कार्य लिखे, तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। यह सेवापूर्व अध्यापकों को प्रशिक्षण देता है, यह सेवाकालीन शिक्षकों को प्रशिक्षण देता है और अध्यापक शिक्षा के संस्थाओं को प्रमाणित अप्रमाणित करता है और अध्यापक शिक्षा के संस्थानों के स्तर का मूल्यांकन करता है। उसके बाद आपका है सूचना का अधिकार 2005 की व्याख्या करिए और इसके द्वारा किस प्रकार भी की सूचना मांगी जा सकती है। तो इस अधिनियम के उपलब्धियों के अधीन रहते हुए सभी नागरिकों को सूचना का अधिकार होगा। लोक सूचना अधिकारी, सहायक लोक सूचना अधिकारी सूचना की मांग करने वाले व्यक्तियों के अनुरोध पर कार्रवाई करेगा और ऐसी सूचना की मांग करने वाले व्यक्तियों की सहायता को करेगा। शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांतों को बताएं, तो ये आपका है शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत, कार्य विभाजन सिद्धांत, आदेश की एकता का सिद्धांत और अधिकार व उत्तरदायित्व का सिद्धांत, अनुशासन का सिद्धांत, स्थायी तत्व का सिद्धांत और सहयोग का सिद्धांत, ये हो जाता है। फ्रेंड्स I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा होगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो एक लाइक तो बनता ही बनता है। प्रधानाध्यापक के चार प्रमुख दायित्व लिखिए, तो प्रधानाध्यापक का दायित्व, प्रधानाध्यापक को अपने दैनिक कक्षावलोकन शिक्षक द्वारा शिक्षक के उपयोग की गई टीएलएम का आंकलन करना चाहिए तथा यह सुनिश्चित करना चाहिए कि शिक्षक द्वारा टीएलएम का उपयोग विषय वस्तु के अनुसार अध्यापक दैनंदिनी की पाठ्य योजना से दर्शाया गया है या नहीं। विद्यालय अवलोकन में टीएलएम के उपयोग को सुनिश्चित कराना चाहिए तथा प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों की मासिक बैठक में टीएलएम के उपयोग के विषय में समीक्षा की जानी चाहिए तथा डीपीसी एसएसए को अनुपालन रिपोर्ट उपयोगिता प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना चाहिए। उसके बाद आपका ये हो जाता है निरीक्षण और पर्यवेक्षण में क्या अंतर है, देखिए कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। और उसके बाद संचयी अभिलेख, तो ये भी आपका 2018 का भी है और फिर 2022 में भी आया हुआ है। फिर उसके बाद ये अध्यापक डायरी से आप क्या समझते हैं 2020 2022 और लर्निंग कॉर्नर, ये भी आपका देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, ये देख लेते हैं। विद्यालय परिसर में पर्यावरण संरक्षण हेतु आप क्या कर सकते हैं, तो विद्यालय पर्यावरण प्रशिक्षण संबंधी कार्यक्रम आयोजित करके जनसामान्य को प्रशिक्षित प्रदान प्रशिक्षण प्रदान करना, छात्रों को पर्यटन एवं पर्यावरण संबंधी विधियों को प्रत्यक्ष रूप से दिखाकर समझाना, नगर गांव मोहल्लों में स्वच्छता अभियान चलाना। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोगों के 2016 से 2022 तक के सभी क्वेश्चंस, वो अति लघुत्तरीय टाइप हो, बहुविकल्पीय टाइप हो या लघुत्तरीय टाइप हो, सभी सॉल्व हो जाते हैं।
आई होप आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। Thank you.